Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग Maharashtra public service commission MPSC का जो 29 ऑफ October 2022 को पेपर हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, उसका हम लोग पार्ट टू डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता ही होगा Paper 1 और Paper 2 ऐसे दो पेपर होते हैं। हर एक पेपर में जो है आपको 100 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सबसे पहला जो पार्ट था, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, ओके, Paper 1 का जो हमारा फर्स्ट 50 क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1 टू 50, वो हमने उसके अंदर डिस्कस किया। और आज हम लोग जो हमारा Paper 1 के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 51 टू 100, वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हमारा पार्ट 2 है। यहाँ पे जो भी बैनर आपको दिखाई देगा, इसे आपको चार पार्ट्स के अंदर मैक्सिमम हम लोग इसका जो सेशन है, ठीक है, दोनों भी पेपर से हम लोग डिस्कस कर लेंगे। इंपॉर्टेंट है हर एक सारे सेशन जो एस्पिरेंट्स है जो प्रिपेयर करें मल्टीपल एग्जाम्स के लिए, उनको ये देखना, क्योंकि यूनिक क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको हर एक एग्जामिनेशन में काम में आएंगे। तो अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं। अगर इसके पहले कि अगर आपको 2019 का पेपर देखना होगा, Paper 1 और Paper 2 हमने अपलोड करके रखा है, इसकी प्लेलिस्ट मैंने बना के रखी है, आप यूट्यूब पे जाके फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हो। साथ साथ आपको बताना चाहता हूँ गाइस, अगर आप प्रीलिम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको पता है मराठी काफ़ी बड़ा एक रोल प्ले करता है आपके सिलेक्शन के लिए, ठीक है। तो इसके लिए हमने काफ़ी कॉम्प्रहेंसिव कोर्स जो कंप्लीट हो चुका है, रिकॉर्डेड कोर्स है, आप इसको जाके देख सकते हो। आप इसमें जो भी टॉपिक्स यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे, ये सारे टॉपिक्स विद ई बुक हमने सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको, आपको प्रोवाइड करा के रखे। इसको लिए क्या करना होगा, आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा COACHIFY का, और इसके लिए कूपन कोड हमने लगा के रखा है, फ्लैट 50 कूपन कोड लगा के। अब 199 का जो कोर्स है नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, इसकी एक्चुअल जो कॉस्ट है गाइस एक मोर देन थाउजेंड रुपीज़ हम लोग कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन आपको एक अफोर्डेबल प्राइस में हम लोग इसका कोर्स को प्रोवाइड करा रहे हैं। डेफिनेटली इसको वॉच कीजिएगा और अच्छी तरीके से इसको गो थ्रू कीजिएगा, प्रीलिम्स के लिए काम में आएगा। और हमारे दोनों भी एप्लीकेशन Electrical Engineering MCQs और COACHIFY को डाउनलोड कर सकते हो। COACHIFY को नॉन टेक्निकल के लिए आप यूज़ करिएगा और टेक्निकल के लिए Electrical Engineering MCQs का प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। और जितने भी एस्पिरेंट्स इस सेशन को देखने वाले हैं, जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं आने वाले एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, 2023 के लिए, तो जिनको मॉक टेस्ट चाहिए पर्टिकुलरली मेंस एग्जामिनेशन, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपका जो फीडबैक है मेंशन कीजिएगा। अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं और देखते हुए हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से बने रहना होगा। First question is find the period of x of t is equals to cos of pi t 60। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आपका थोड़ा सा डिटेल स्टडी है गाइस तो आप इसको डेफिनेटली सॉल्व कर सकते हो। एक कोई भी सिग्नल होता है उसको हम लोग पीरियडिक कब कहते हैं, जब उसका पीरियड टी रहता है, ठीक है। That means जो x of t plus minus x of t plus minus capital T small t हो गया, ठीक है, is equals to x of t रहता है। ये अगर सेटिस्फाई होता है तो हम लोग उसको कहेंगे कि ये पीरियोडिक है। ओके, अब मुझे बताइएगा जो टाइम पीरियड रहता है हमारे सिग्नल का, ठीक है, वो हमारे पास जो बताया गया है in the form of a, ठीक है, कॉस ऑफ, ठीक है, ओमेगा टी प्लस फाइव, ठीक है, ये कितना रहता है टी is equals to, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, t is equals to two pi divide by omega, right. अभी हम लोग इसको इसके साथ कंपेयर करते हैं। अब देखिए यहाँ पे कैसे मेंशन करके रखा है, cos of pi t plus sixty है, ठीक है। That means यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू कितना है, ओमेगा की वैल्यू कितना हो जाएगी, ये हो गया हमारे पास पाई, राइट। ओमेगा का हमारे पास वैल्यू आ गया पाई, तो जो हमारा टी आएगा वो कितना आएगा, इस फॉर्मूला में अगर हम लोग सब्स्टिट्यूट करते तो मैं हाईलाइट कर देता हूँ, इसको आप नोट डाउन कीजिएगा। तो ये कितना हो जाएगा, 2 pi upon omega, omega is what, pi, ठीक है। ये पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाता है, तो टी is equal to 2 ये सेकंड्स ये हमारा इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, which is option 2। Okay, option 2 में ये गिवन है, 2 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, इसमें कोई भी एरर नहीं था, क्वेश्चन क्लियर है, ठीक है। ऑप्शन 2 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the step voltage response of a RC series circuit is obtained from the differential equation governing the capacitance voltage is what. Okay, बोला क्या गया है, स्टेप वोल्टेज रिस्पॉन्स हमें पता करना है of a RC series circuit which is obtained from a differential equation governing the capacitance voltage. Okay, देखिएगा काफी सिंपल है, इसके लिए मैं आपको एक मेंशन कर रहा था, आरसी सीरीज सर्किट कुछ इस तरीके से रहता है। ओके, आरसी सीरीज सर्किट कुछ इस तरीके से रहता है। एक हमारा एक मान लो स्विच हो गया, ठीक है, जो क्लोज होता है टी is equal to 0 और टी is equal to 0 plus condition, ऐसे दो कंडीशन रहते हैं। इंस्टेंटेनियस वैल्यूज हम लोग बात करते हैं, मैंने कोर्स के अंदर मेंशन किया था गाइस। ओके, अब देखिएगा ये इनिशियल कंडीशन हमारी, यहाँ पे बोला गया step voltage response of RC series circuit. Okay, capacitance है, तो जो वोल्टेज रहेगा हमारा टोटल वोल्टेज वो कितना रहेगा हमारे पास में, वोल्टेज अक्रॉस दिस रेजिस्टेंस, ठीक है, जो हम लोग we are consider करेंगे, plus voltage across this capacitor, यहाँ पे कैपेसिटर के अक्रॉस है। ओके, तो जो वोल्टेज है we are वो किस तरीके से, किस तरीके से हम लोग रिप्रेजेंट कर पाएंगे, it can be I R plus V C, ठीक है। I R that means current into ये जो इसमें से करंट फ्लो हो रहा है multiplied by the resistance. Okay, लेकिन आई को हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है, I can be represented as C D V C by D T. Okay, तो इसी के साथ अगर हम लोग ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं तो हमारे पास डिफरेंशियल फॉर्म में किस तरीके से इसका वैल्यू आएगा, R C D V C D T plus V C. Okay, option 3 इसका करेक्ट आंसर है at t is equal to, uh, greater than 0 conditions. Option 3 will be the correct answer in this case. काफी सिंपल सा इक्वेशन था, आप इसको अगर आप प्रैक्टिस है तो आप इसको देखते हैं इसको सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास गाइस, देखिएगा थेवेनिन्स इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है R naught from the following network, ठीक है। इसके अक्रॉस ये दो टर्मिनल है, ठीक है, मान लो इसको हम लोग मार्क कर देते हैं ए और बी, इसके अक्रॉस हमें, अ, थेवेनिन्स इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। काफी सिंपल सा है और काफी बेसिक सा क्वेश्चन जेई लेवल के एग्जामिनेशन में भी बनता है, कोर्स के अंदर हम लोग बाकी जगह और रेगुलर सेशन में भी हमने डिस्कस करके रखा है। यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, जो वोल्टेज सोर्स है उसको हम लोग शॉर्ट सर्किट करते हैं, जो करंट सोर्स है हम लोग उसको ओपन सर्किट करते हैं, राइट। इसको ओपन सर्किट कर दिया तो हमारे कुछ टर्मिनल इस तरीके से हो जाएंगे। तो इसमें जो सिग्निफिकेंट यहाँ पे टर्मिनोलॉजी आएगी तो जो 2 और 8 ओम्स का इस, अ, सीरीज में कनेक्टेड हो जाएगा, राइट। ये सीरीज में कनेक्ट होने के बाद इसका, अ, जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा 10 ओम्स और उसके अक्रॉस में जो है शॉर्ट सर्किट करने के बाद ये पैरेलल कॉम्बिनेशन में 20 ओम्स भी उसके पैरेलल में आ जाएगा। तो हम लोग इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन निकालेंगे टेन पैरेलल ट्वेंटी का, किस तरीके से जाएगा, ten into twenty upon ten plus twenty which is thirty. Okay, तो two hundred divide by thirty which is zero से zero cancel, twenty by three ohms इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन इसका वैल्यू बनता है। Option two will be the correct answer in this case. ठीक है, एक मिनट में सॉल्व करने लायक का क्वेश्चन था, काफी सिंपल सा क्वेश्चन हमें दिखाई दे रहा है। Next question is, it is also simple question. Okay, और इसमें आप विदाउट पेन पेपर भी इसको सॉल्व कर सकते हो। देखिए क्वेश्चन मैं आपको समझा देता हूँ क्वेश्चन किस तरीके से। A non inductive resistance R, non inductive resistance R connected in series with a choking coil. अब देखिए चोकिंग कॉइल, अब मैं आपको कोई भी मान लो, कोई भी एक हमारा कंडक्टर है, ठीक है, एक मान लो एक कंडक्टर है जिससे फिर एक इंडक्टर भी बनता है। देखिए इस कंडक्टर का भी कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस रहता है, और मान लो यहाँ पे हम लोग इस कंडक्टर को फॉर्म करके हमने एक इंडक्टर बना दिया। हालांकि ये इंडक्टर किसके बना है, कंडक्टर का ही तो बना है, लेकिन कंडक्टर में भी कुछ फाइनाइट अमाउंट ऑफ रेजिस्टेंस रहता है, इसलिए हम लोग इसे स्मॉल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये हो गया इसका चोकिंग कॉइल। ओके, तो बोला क्या गया है, R is connected in a series with a choking coil as shown in the figure below. ये हमने फिगर बताई गई है। Values of R and impedance of the coil will be what. ठीक है, इंपिडेंस, अब देखिए आर का वैल्यू पता है, अब पता करना है, इसमें से करंट जो है सीरीज सर्किट है तो करंट सेम रहने वाला है, तो जो करंट फ्लो हो रहा है इस रेजिस्टेंस में से और इसके अक्रॉस का वोल्टेज भी बताया गया, तो हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। One twenty five divide by five which is twenty five, ठीक है, ट्वेंटी फाइव ओम्स इसका रेजिस्टेंस आ गया। ओके, अब नेक्स्ट बात कौन सी आती है कि जेड कॉइल, जेड कॉइल अगर निकालना है तो ये हम लोग इसको कंप्लीटली इंपिडेंस करके कंसीडर कर लेंगे। वोल्टेज कितना है हमारे पास में, टू हंड्रेड वोल्ट। ओके, करंट कितना फ्लो हो रहा है इसमें से फाइव है एम्पियर्स का, सेम करंट क्योंकि यहाँ पे भी फ्लो हो रहा है, राइट, तो सेम करंट फ्लो होने के कारण इसका जो इंपिडेंस आने का वो आएगा फोर्टी ओम्स का। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। विदाउट पेन पेपर भी इसको सॉल्व कर सकते हो अगर आपका ऑब्जर्वेशन उतना स्ट्रॉन्ग है तो। Okay, next question is which of the following statements are correct. इसमें से कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है ऐसे में पूछा गया। ये काफी मल्टीपल क्वेश्चंस ऐसे पूछे गए गाइस, इसलिए आपको प्रैक्टिस करना जरूरी है इस टाइप के क्वेश्चंस की। अब देखिएगा इसको हम लोग किस तरीके से सॉल्व करते हैं, राइट। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारे पास में, resistor show a change in the resistance values when subjected to a AC voltage. ठीक है, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है, ये स्टेटमेंट हमारा फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारे पास में, wire wound resistance typically exhibit decrease in their impedance with the frequency. नहीं, ये जो वायर वाउंड रेजिस्टेंस यहाँ पे मेंशन किया गया है कि उसमें डिक्रीज होता है उसके इंपिडेंस में जैसे हमारा फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होता है, तो ये स्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास में film resistance have the most stable high frequency performance, ये भी स्टेटमेंट हमारे पास करेक्ट है। ओके, दैट मींस जो फिल्म रेजिस्टेंस है काफी स्टेबल हाई फ्रीक्वेंसी परफॉर्मेंस हमें प्रोवाइड कर रहे थे, इसलिए मैंने मेंशन किया था जैसे फिल्म रेजिस्टेंस हो गया, वायर वाउंड रेजिस्टेंस हो गया, आपको रेजिस्टेंस एक पता है, एक ये छोटी सी टर्मिनोलॉजी तो पता है, लेकिन इसके बाद में जो अलग अलग उसके टाइप्स आते हैं, उसके कंपोजिशन क्या होता है, उसके मटेरियल क्या होता है, ठीक है, ये हमने जो बेसिक वाला कोर्स है जो हमारा सिक्सटी रुपीज़ वाला हमने कोर्स डाल के रखा है उसके अंदर हमने एक्सप्लेन करके रखा है। इसके अंदर तीन टॉपिक्स, चार टॉपिक हालांकि इंक्लूडेड है, ठीक है, फोर इन वन कोर्स है, उसके अंदर हमने पीएलसी, नेटवर्क थ्योरम, ठीक है, एसी फंडामेंटल प्लस हमारा पीएलसी, ऐसे मिलाते हुए हमने एक सिक्सटी रुपीज़ का एक बेसिक कोर्स डाल के रखा है। उसको आप अगर आप फंडामेंटल अगर आपका वीक होगा तो वॉच कीजिएगा, फायदेमंद रहेगा।
नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास में the frequency effect on a resistance does not vary with the resistance construction. Okay, जो फ्रीक्वेंसी इफेक्ट है रेजिस्टेंस का वो वेरी नहीं होता है बोल रहे हैं विद द कंस्ट्रक्शन, ये गलत हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। That means only 1 and C are the correct, option 1 will be the correct answer in this case. Next question is, question काफी सिंपल सा है और देखिए क्वेश्चन में यहाँ पे बाकी सारे स्टेटमेंट है आपको काफी कंफ्यूजन से लग रहे होंगे, लेकिन it is very simple. A de-icing equipment fitted with a radio aerial consists of a length of a resistance wire so arranged that when a current is passed through it, a parts of a aerial becomes warm. The resistance wire dissipates about 1250 watts when a 50 volts is maintained across its ends. It is connected to a DC supply by 100 meters of a, this copper wire, each conductor of, of which has a resistance of 0.006 ohms per meter. अभी हमें क्या पूछा गया, calculate the current in resistance wire, power loss in the connecting power copper wire and supply voltage required to maintain the 50 volts across the heater itself. तीन क्वेश्चन एक सिंगल क्वेश्चन में पूछे गए। या प्रश्नामध्ये काय दिलं आहे हे सगळ्यात पहिले आपल्याला समजून घेणं एकदम गरजेचं आहे. A de-icing equipment fitted to a radio aerial consists of a length of a resistance wire so arranged when a current is passed through it, a parts of the aerial become the warm. अभी देखिए आपके पास एक कार देखा होगा आपने, ठीक है, बेसिक सा फंक-, मैं आपको फंक्शन बता देता हूँ, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे जो बैक मिरर है, ये मान लो फ्रंट साइड है इसका, यहाँ पे जो बैक मिरर लगाया रहता है इसके ऊपर आपने कुछ इस तरीके से काफ़ी बार अगर आप ऑब्जर्व करते हैं तो ये कुछ इस तरीके से लाइन्स बनाई जाती है, ठीक है, रेड कलर की लाइंस रहती है। ये लाइंस कैसे क्यों रहती है, क्या आपने अपने इसको सोचा है, ठीक है। ये जो लाइंस रहती है guys, these are nothing but high resistance, high resistance wires, ठीक है। आपको पता है जब भी एक रेजिस्टेंस में से, ठीक है, या फिर एक नॉर्मल एक हाई रेजिस्टेंस कंडक्टर वायर है, ठीक है, तो इसमें से कोई भी करंट फ्लो होता है तो इसमें से जो प्रोड्यूस होती है वो है हमारी हीट। जो आई स्क्वायर आर लॉस होता है वो किसके फॉर्म में होता है, in the form of heat. अब ये हीट जो है यूटिलाइज की जाती है जो हमारे पीछे का कार के पीछे का जो ग्लास रहता है उसको हीट अप करने के लिए। अब ये हीट क्यों करेंगे, ठीक है, क्योंकि जनरली क्या होता है, अभी हम लोग यहाँ पे जनरली जो हमारे कंडीशंस रहते हैं, वेदर कंडीशंस, वो नॉर्मली ओपन रहते हैं, लेकिन फॉरेन कंट्रीज में जहाँ पे एक आइस रहता है, ठीक है, अगर आइस इसके ऊपर सैचुरेट हो जाता है तो उसके ऊपर को आइस को मेल्ट करने के लिए इसमें से करंट जो है फ्लो किया जाता है। इस काफ़ी थिन वायर्स रहते हैं, आप इसको डेफिनेटली कोई हर एक कार पे लगा रहता है डी आइसिंग इक्विपमेंट, डी फॉगर भी हम लोग इसको कहते हैं जनरली, ठीक है। तो ये कुछ वायर्स में से जैसे करंट फ्लो होता है तो ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है वो हीटअप होता है, ठीक है, और ये कंप्लीट ग्लास हीटअप होने के कारण ये आइस जो है मेल्ट हो जाता है। ये काफ़ी एक फ़ायदेमंद फीचर रहता है। तो उसी तरीके से बोला गया है कि इस क्वेश्चन में हमने एक रेडियो एरियल है, ठीक है, अब उसमें भी एक पढ़ने की कंडीशन हो सकती है कि आइसिंग कंडीशन यहाँ पे रह सकते हैं, तो उसको डी आइस करने के लिए, उसको मेल्ट करने के लिए त्याला वितळवण्यासाठी जे आपण वायर्स त्याला फिट केलेला आहे त्याच्याबद्दल हा प्रश्न विचारलेला आहे. प्रश्न हा खरंच सिंपल आहे, बट इसमें जो इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है कि हमें तीन वैल्यूज निकालनी, ठीक है, यहाँ तक को सिर्फ हमें एक बेसिक फंक्शनलिटी बताई कि वो तो कुछ आपको काम में नहीं है, मेजर जो चीज़ है वो हमें यही चीज़ें कैलकुलेट करनी है। अभी देखिए जो हमारा करंट रहेगा वो करंट कितना रहेगा, काफ़ी सिंपल है, करंट हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। वो रहेगा हमारे पास 1250 डिवाइडेड बाय हमारे पास कितना वोल्टेज है, वो है हमारे पास 50 वोल्ट्स, ओके, 50 वोल्ट। तो करंट कितना आ जाएगा इसमें, वो आएगा 25 एम्पेयर। ये तो हमने निकाल लिया। तो अभी हमारे पास तो और हम लोग एलिमिनेट नहीं कर सकते, फर्स्ट ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, but we still have a 3 options left with us, ठीक है। हमारे पास और तीनों भी ऑप्शंस है, 1, 2, 3 एंड 4, ओके, जो उसमें से हमें करेक्ट आंसर फाइंड आउट करना है, ओके। ये क्यों बता रहा हूँ मैं, क्योंकि जो अगर एलिमिनेशन मेथड से जाते हो तो आपको मल्टीपल वैल्यूज निकालने की जरूरत नहीं रहती, ठीक है। तो ये भी आप स्मार्ट मूव ले सकते हो। Next thing is the power loss in the connecting copper wire. अभी मुझे बताइएगा जो रेजिस्टेंस है एक कॉपर कंडक्टर का वो है हमारे पास 0.006 ओम्स पर मीटर। अभी अगर हम लोग इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, 100 से क्यों, क्योंकि कंप्लीट वायर की लेंथ कितनी 100 मीटर्स का, ठीक है। तो हम लोग इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, 0.006 मल्टीप्लाइड बाय 100, तो इसका जो वैल्यू आता है वो रहेगा हमारे पास में 0.6 ओम, ठीक है। ये वैल्यू आ गया हमारे पास में 0.6 ओम। अब देखिए एक सिंगल कंडक्टर के लिए हो गया, इसको हमें 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि दोनों कॉपर कंडक्टर से multiplied by 2, which is value will be 1.2 ohms. ये यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आ गई, ठीक है। I eliminate this so that I पे कंफ्यूजन ना हो, ओके। एंड, uh, कलर पण चेंज करून घेऊया आपण, ठीक है। Let's take this, let's take this green colour and, uh, अभी देखिए जो पावर लॉस होगा वो किसके फॉर्म में होगा, आई स्क्वायर आर के फॉर्म में, ओके। तो ये आई स्क्वायर आर फॉर्म कितना हो जाएगा, ये रहेगा हमारे पास में 25 स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 1.2। 25 स्क्वायर कितना हो जाता है हमारे पास में 625 मल्टीप्लाइड बाय वन ट्वेंटी, 1.2। अब देखिएगा जनरली आप इसको 625 इंटू 1.2 ऐसा भी करते हो तो भी आपको उसका वैल्यू आ जाता है, लेकिन मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ, जैसे कि मैथ्स मैराथन में आपने पढ़ा था, वो भी सेशन यूट्यूब पे अवेलेबल है और मैंने किस तरीके से कैलकुलेशन सॉल्व करते ईजिली, ठीक है, वो भी सेशन मेंशन किया था। उसके अगर आपको लिंक चाहिए होगी तो प्लीज़ मुझे मांगिएगा और उसको अच्छी तरीके से 20 से 30 मिनट का ही सेशन है, लेकिन आपको कि समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से कैलकुलेशन फास्ट होते हैं। अब देखिएगा 625 इंटू 1.2 है, इसको हम लोग 625 इंटू 1 इंटू 0.2 भी लिख सकते हो, ओके। तो हमें 0.2 का वैल्यू कितना होता है वो आपको पता होना चाहिए, it is one by five fractional की वैल्यू में अगर हम लोग करते तो मल्टीप्लाइड बाय 6.25, 625 करते तो इसका जो वैल्यू आता है 125, ठीक है। तो सिंपली आप क्या कीजिएगा, 625 में 125 एडअप कर दीजिएगा, you will get the values as a 750 watt, ठीक है। ये आ गए हमारे पास नेक्स्ट वैल्यू, ओके। अभी हमारे पास डायरेक्टली सेकंड ऑप्शन, जो सेकंड ऑप्शन है और फोर्थ ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन है वो हमारा एलिमिनेट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास में 7.5 वैट और 75 वैट से डायरेक्टली 750 वैट जो है हमारे पास यहाँ पे आंसर गिवन है। We can directly mark this as a correct answer and move on to the next question. But still हमारे पास जो आंसर आ गया फिर भी हम लोग जो नेक्स्ट टर्मिनोलॉजीज है supply voltage required to maintain 50 volt, इसका वैल्यू निकाल लेते हैं। कितना सप्लाई वोल्टेज रिक्वायर्ड रहेगा कि 50 वोल्ट्स हमारे हीटर के ही टर्मिनल पे रहना चाहिए। अब देखिए ये तो 50 वोल्ट हो गया, लेकिन हमारे पास में इसका जो, अ, वोल्टेज रहेगा, ठीक है, दैट मीन्स जो हमारा वोल्टेज ड्रॉप होगा, अ, कनेक्टिंग द कॉपर वायर, वो कितना होगा, वो होगा हमारे पास में 20। ये कि यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, let's change the colour once again so that आप तीनों भी वैल्यूज डिस्क्रिमिनेट कर सको।
ओके, वो कितना होगा 25 मल्टीप्लाइड बाय हमारे पास कितना रेजिस्टेंस आया, वो आया हमारे पास में 1.2, जिसका वैल्यू आएगा 30 वोल्ट। तो ये 50 वोल्ट प्लस 30 वोल्ट कितना हमारे पास रिक्वायर्ड रहेगा, ये रहेगा हमारे पास 80 वोल्ट, ये आएगा हमारे पास ऑप्शन सी करेक्ट, ठीक है। ये जो हमारे पास थर्ड टर्मिनल है, थर्ड हमारे पास में जो वैल्यू है, इसका ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। I hope आपके क्वेश्चन समझ में आएगा, काफ़ी इजी सा क्वेश्चन था और ये फंडामेंटल क्वेश्चन था। अगर आप चाहते हो तो इसको 2 से 3 मिनट में भी सॉल्व कर सकते थे, ठीक है, इजीली। अगर आप माइंड कैलकुलेशन करते हो कुछ, ठीक है, तो भी आप इसमें से ये जो कुछ टर्मिनोलॉजी से अगर आपने पॉइंट सिक्स ही कंसिडर कर लिया तो आपका आंसर डेफिनेटली गलत होना ही होना है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करना है टू, ओके, ये किस तरीके से होता है, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे मेंशन करा दिया। सो बढ़ते भी हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, a letter A consist of a uniform wire of a resistance 1 ohms per centimetre. The side of the letter are each 20 centimetre long and cross piece in the middle is 10 centimetre long. बोला क्या गया कि साइड जो है, ठीक है, वो हमारा 20 सेंटीमीटर के और ये जो मिडल वाला क्रॉस पीस है ये हमारा 10 सेंटीमीटर का लॉन्ग है। Okay, while apex angle is 60 degree and find, ये जो एंगल है 60 डिग्री का है, and find the resistance of a letter between the two ends of the angle A and E. इसके अक्रॉस का हमें रेजिस्टेंस पता करना है। कुछ भी बताया गया नहीं गया हमारा पास ये किसका, इसका कितना वैल्यू है, सिर्फ हमें बताया गया कि यूनिफॉर्म वायर है जिसका रेजिस्टेंस है 1 ओम्स पर सेंटीमीटर, ओके, और मिडिल वाला जो है वो हमारे पास 10 सेंटीमीटर का लॉन्ग है। अभी देखिए इसको किस तरीके से शॉर्टकट अप्रोच किया जा सकता है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे क्या बोला है, sides of the letter are each 20 centimetre long, ठीक है, ये अगर 20 सेंटीमीटर के हैं, okay, if this is a 20 centimetre और आपको आपको बोला गया कि, कि एक ओम्स पर सेंटीमीटर है, तो इसका टोटल रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, 20 ओम्स, राइट। ओके, ये जो कंप्लीट है ये 20 सेंटीमीटर का है, ठीक है, समझिएगा जरूर, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक 20 सेंटीमीटर का है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक 20 सेंटीमीटर का है, ठीक है, हमने यहाँ पे कंसिडर किया था, बट आप समझिएगा ये जो लेग्स है इसके ये ट्वेंटी, 20 सेंटीमीटर के, तो ऑब्वियसली बात है, ठीक है, अकॉर्डिंग द ट्रिग्नोमेट्रिक रूल, ठीक है, यहाँ पे जो सेंट-, ये जो हमारा डिस्टेंस आता है ये भी हमारा 10 सेंटीमीटर आता है, ये भी सेंटी, ये जो हमारा डिस्टेंस आता है ये भी 10 सेंटीमीटर है, तो इसके अक्रॉस का ये रेजिस्टेंस भी हमारा 10 ओम हो जाएगा, ठीक है, ये भी 10 ओम हो जाएगा, जैसे मैंने आपको अभी कैलकुलेट करके बताया, क्योंकि हर एक सेंटीमीटर में एक ओम का रेजिस्टेंस है, तो हमारे पास मल्टीप्लाइड बाय 10 करेंगे तो 10 आ जाएगा, ये भी हमारा 10 रहेगा वैल्यू, ठीक है, and this will also 10, but यहाँ पे जो है ये भी हमारा 10 सेंटीमीटर का ऑलरेडी बताया गया, तो ये भी हमारा 10 ओम्स का इसका रेजिस्टेंस आ जाएगा। तो सिंपल है। अब देखिएगा इसके अक्रॉस में आपको रेजिस्टेंस निकालना है और ए और ई के अक्रॉस में, तो ये आर टू और आर थ्री हमारे सीरीज में कनेक्ट हो जाएगा, उसके पैरेलल में हमारा ये 10 ओम्स का रेजिस्टेंस यहाँ पे कॉम्बिनेशन में आ जाएगा, ठीक है। तो और ये भी हमारा 10 ओम्स का रेजिस्टेंस आर वन, ठीक है, ये फर्स्ट रेजिस्टेंस हो गया, ये मान लो आर वन, ठीक है, मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ अगर आपको कंफ्यूजन होता है तो, ठीक है। This R two, this gets in a series with R three, okay, इसके पैरेलल में हमारे पास में जो है आर फाइव है कनेक्टेड, ओके, एंड then इसके सीरीज में हमारे पास कनेक्टेड है आर फोर, तो आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ये अगर हमारा टेन हो गया, ये टेन हो गया, ये टेन हो गया, ये टेन है और ये टेन है, ठीक है। Ten plus ten will be twenty, twenty, ठीक है, पैरेलल विथ अ टेन, इसका कितना आ जाएगा twenty multiplied by ten plus twenty plus ten will is thirty, ठीक है। ये कितना आ जाएगा two hundred divide by thirty which is twenty by three. तो सिंपल सी बात है, अगर हमारे पास यहाँ पे ट्वेंटी बाय थ्री मतलब आ जाता है six point six seven, six point six six या फिर six point six seven, okay, ठीक है। That means ये कंप्लीट कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस जो आया हमारा एक ही आया सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन का। अभी देखो तीनों भी सीरीज में हो जाएंगे, six point six seven plus ten plus ten which is twenty point six seven. Option three इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा, काफी सिंपल सा क्वेश्चन। सो देखते भी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस। क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, average power is given by P A V equals to what assuming T is equals to time in which energy W flows. काफी सिंपल सा क्वेश्चन था गाइस, अगर आप देख सकते हो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option two, okay, W by T. Okay, बोला क्या गया है, जो पावर हम लोग डिफाइन करते हैं it is a rate of work और एनर्जी डिलीवर्ड, या फिर हम लोग लिखते हैं W by T. Okay, power which is rate of work done और एनर्जी डिलीवर्ड। ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर है। किस काफ़ी अलग अलग तरीके से हम लोग पावर को डिफाइन कर सकते हैं। अगर हम लोग इंस्टेंटेनियस पावर अगर हम लोग बोले तो हम लोग किस तरीके से लिखते हैं, P instantaneous equals to D W by D T. Okay, ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। Next question is the source in the circuit shown is a sinusoidal source. The voltage drop across various elements are marked as shown in the figure. The input supply voltage is what? अभी बोला क्या है, हमें इनपुट सप्लाई वोल्टेज कितना आएगा, यहाँ पे हमें क्वेश्चन मार्क है, ये हमें फाइंड आउट करना है। अभी देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस है हमारे पास थ्री वोल्ट का, इसका अक्रॉस में ड्रॉप है। ओके, इसके यहाँ पे हमारे पास में इंडक्टर है जिसके अक्रॉस में फोर्टीन वोल्ट का ड्रॉप है, और कैपेसिटेंस है जिसके अक्रॉस में टेन वोल्ट का यहाँ पे ड्रॉप है। अभी अगर हम लोग इसका वोल्टेज निकालते हैं, ठीक है, सोर्स वोल्टेज अगर हम लोग निकालते हैं, ठीक है, वी एस या फिर हम लोग वी इन कहते कह लेते हैं, चलो इसको, तो ये क्या हो जाएगा, ये क्योंकि R L, R L C series circuit है, इसको आपको पता ही होगा V R square plus in bracket V L minus V C, V L minus V C whole square, ठीक है। जो वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस रेजिस्टेंस है वो कितना है हमारे पास में, three square plus V L minus V C कितने हैं, ठीक है, इंडक्टर के अक्रॉस में कितना हमारे पास सप्लाई वोल्टेज है, ठीक है, वो हमारे पास fourteen minus this ten which is four, four square, three square will be nine plus four square will be sixteen, under root of twenty five will be equals to five volt. Option two इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर किसी का मैथमेटिकल कैलकुलेशन इजी है और इनको पता है कि ये फॉर्मूला लगाने से हम लोग डायरेक्टली आसान आंसर निकाल सकते हैं, तो विदाउट पेन पेपर हम लोग इसको विद इन ए सेकंड, दस से पंद्रह सेकंड के अंदर हम लोग आफ्टर रीडिंग द क्वेश्चन हम लोग इसको, अ, कैलकुलेट कर सकते हैं, इस करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हैं। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। आफ्टर रीडिंग दिस क्वेश्चन अगर आपको पता चल गया series, uh, series R L C series circuit है, थ्री स्क्वायर हो गया हमारा नाइन प्लस आप समझ लो इन दोनों का डिफरेंस फोर, ठीक है, फोर स्क्वायर इसका फोर आ रहा है, ठीक है, तो nine plus sixteen will be twenty five under root of twenty five, option B हमने डायरेक्टली आंसर मार्क कर दिया। यहाँ पे हमारे पास ऐसा भी ऑप्शन नहीं कि ट्वेंटी फाइव है करके जो हम लोग कंफ्यूजन कर रहे थे, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी फोर ये नहीं हो सकता, टेन भी नहीं है। ओके, Next question is the magnetic flux. और हाँ, एक चीज़ मैं मेंशन कर देता हूँ यहाँ पे, अगर हमारे पास कंडीशन रहती रेजोनेंस की तो क्या होता था, मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर रेजोनेंस की कंडीशन होती तो मुझे ये बताइएगा यहाँ पे वोल्टेज कितना रहता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, the magnetic flux density in an air cored coil is ten to power minus two weber per metre square with a cast iron of a relative permeability of 100 inserted in the flux density will be what? अभी देखिए बोला क्या गया कि अगर हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी जो है एयर कोर्ड कॉइल का, ठीक है, एयर कोर्ड कॉइल मतलब आपको मैंने ये बताया था कि एयर कोर्ड, फेराइट कोर, ठीक है, इसके ऊपर जो अलग अलग लाइंस बने रहती है उसका क्या मतलब होता है करके डॉट नोटेशंस क्या होते हैं, इसमें मैंने आपको बताया था कि फंडामेंटल वाला कोर्स ज्वाइन करके रख लीजिएगा, उसमें आपको मल्टीपल चीज़ें ये यहाँ से क्लियर अप हो जाएगी। ओके, तो ये एयर कोर्ड कॉइल है जिसका जो हमारा एयर फ्लक्स डेंसिटी है, जो हमारा फ्लक्स डेंसिटी है ten to power minus two weber per metre square, ठीक है, कास्ट आयरन का कोर है हमारे पास। अगर हम लोग यहाँ पे कास्ट आयरन का कोर हम लोग ऐड करते हैं इसके अंदर, इसके अंदर हम लोग कास्ट आयरन का कोर ऐड अप करते हैं जिसके परमेबिलिटी 100, तो इस केस में मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बढ़ जाएगी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, तो वो कितना हो जाएगी हमें ऐसा क्वेश्चन में पूछा है। ओके, अभी देखिए गाइस, अगर हम लोग मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बी से रिप्रेजेंट करते हैं तो ये क्या होता है, H is equal to mu zero into mu R into H. Okay, that means magnetic flux density जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है परमेबिलिटी से, ठीक है, B is directly proportional to mu, right. तो अगर हमारे पास रिलेटिव परमेबिलिटी क्या होती है हमारे पास एयर की, वो होती है हमारे पास 1, ठीक है, एयर का जो मैग्नेटिक परमेबिलिटी होता है वो होता है हमारे पास 1 गाइस। ओके, और नेक्स्ट जो चीज़ आती है जो हमारे पास रिलेटिव परमेबिलिटी बताई है कास्ट आयरन के, वो है हमारे पास 100। ओके, तो इसका कैलकुलेशन हम लोग इस तरीके से कर सकते हैं, B one is one second, B one is directly proportional to mu one, right, और B two is directly proportional to mu two, right. ये हमने दोनों में निकाल लिया, तो दोनों भी इक्वेशंस को हम लोग डिवाइड करते हैं तो हम लोग हमारा रेशियो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा कुछ इस तरीके से, B one by B two is equal to mu one by mu two. Okay, इससे हम लोग क्या करेंगे, बी वन का वैल्यू हमारे पास टेन और minus two weber per metre square, ठीक है, बी टू का वैल्यू हमें निकालना है, ठीक है, ten to power minus two upon B two which is equal to one upon hundred. Okay, B two का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारे पास, hundred into ten to power minus two weber per metre square. ये हंड्रेड इंटू हंड्रेड और ten to power minus two cancel out होकर हमारे पास सीधा सीधा इसका आंसर आ जाएगा 1 weber per metre square. Okay, option 3 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब देखिएगा इस यहाँ से जो चीज़ है हमें और क्लेरिफाई होती है। यहाँ पे अगर एयर कोड कॉइल है, ठीक है, सिंपल सी बात है, ठीक है, एयर कोड कॉइल होने के कारण इसकी परमेबिलिटी जो है, फ्लक्स, इसकी जो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी ऑब्वियसली कम रहेगी, ठीक है। अगर हम लोग इसके अंदर कुछ कोर इंसर्ट कर देते, मान लो ये हमारा कोर हो गया, ठीक है, ओके, ये हमने कोर इंसर्ट करा दिया इसके अंदर, तो इसमें जो उसकी फ्लक्स डेंसिटी बढ़ जाएगी। अब मुझे पता है अगर ten to power minus two है तो क्या ये ten to power minus two रहेगी क्या? नहीं, ये नहीं रहेगी बिल्कुल भी, ठीक है। इसके बाद ये और कम हो जाएगी क्या? नहीं। ये और कम हो जाएगी क्या? नहीं। ऑब्वियसली बात है हमारे पास ऑप्शन एक ही बचता है। इस तरीके से भी हम लोग इसको बाय सिस्टमेटिकली एक हमारा जो ऑब्जर्वेशन है उससे भी हम लोग और क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं विदाउट नोइंग द, uh, फार्मूला, या फिर कभी कभार हमें कंफ्यूजन होता है तो वो भी हम लोग इसका करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा अप्रोच लेके चलना है एग्जामिनेशन में, not necessarily कि आपको हर एक क्वेश्चन आना ही चाहिए। ओके, सो देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस। क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, a synchronous motor will deliver a maximum power when. एक सिंक्रोनस मोटर जो है मैक्सिमम पावर डिलीवर करेगा, इनमें से कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होती है तब। ये तो क्वेश्चन का काफी सिंपल सा आंसर है। लोड एंगल जब हमारा इंटरनल एंगल थीटा के बराबर हो जाता है तब हमारा सिंक्रोनस पावर मैक्सिमम डिलीवर, जो सिंक्रोनस मोटर है हमारा वो मैक्सिमम पावर डेवलप करेगा। इसके पीछे हम लोग लॉजिक देख लेते हैं क्या फॉर्मूला होता है, ठीक है। अभी हम लोग जनरली इसको डिटेल में डिस्कस नहीं करने कर सकते थे, लेकिन मैं आपको एक फंडामेंटल थ्योरी इसका बता देता हूँ। जब हमारा पी मैकेनिकल का एक फॉर्मूला होता है जो पावर में डेवलप होता है, that means जो मैकेनिकल पावर डेवलप होता है सिंक्रोनस मोटर का, वो दिया जाता है P mechanical is equal to E V divided by Z S cos of theta minus del minus of E square Z S cos of theta. अभी आपको इस चीज़ में चीज़ें पता होनी चाहिए कि हमारे पास ई क्या है, ठीक है। ई होता है हमारे पास एक्साइटेशन वोल्टेज, ठीक है, एक्साइटेशन वोल्टेज। वी क्या होता है, वी होता है हमारे पास टर्मिनल वोल्टेज, ठीक है, वी होता है हमारे पास टर्मिनल वोल्टेज। जेड एस क्या है, जेड एस हमारा सिंक्रोनस इंपिडेंस, जेड एस हमारा सिंक्रोनस इंपिडेंस। नेक्स्ट जो चीज़ आती है हमारे पास में कि इसमें जो थीटा और डेल ये काफ़ी बड़ा, अ, रोल प्ले करता है, ठीक है। ये जो थीटा होता है ये होता है हमारे पास इंटरनल एंगल, ठीक है, it is our internal angle and this del is, del is given as a load angle. Major चीज़ जो है अभी इस केस में कि जो मैक्सिमम पावर, अ, डेवलप होगा, मैकेनिकल पावर जो डेवलप होगा उसके लिए भी कंडीशन आती है, उसके लिए हम लोग डेरिवेट करते हैं D mecha, P, uh, derivation of P mechanical by D del is equals to zero. ये कंडीशन आप ध्यान में रख लीजिए क्योंकि ये भी काफ़ी कबार एग्जामिनेशन बनती है, ए लेवल के एग्जामिनेशन में ऐसी कंडीशन बनती है। इस केस में जो हम लोग आफ्टर सब्स्टिट्यूट करते हैं तो यहाँ पे जो, अ, थीटा है हमारा जब हमारा डेल के इक्वल हो जाता है तब उस केस में हमारा मैक्सिमम पावर डेवलप हो जाती है। इसको रिजॉल्व करने के बाद ये हमारा एक कंडीशन बन जाती है, ठीक है। तो I hope आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। Option 1 will be the correct answer in this case. Next question is a synchronous condenser is what. देखिए इसमें काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स को कंफ्यूजन था पर्टिकुलरली, ठीक है, और हम लोग इसको एक्सेप्ट भी कर रहे हैं।
Synchronous condenser is over excited synchronous motor driving a mechanical load, ये ऑप्शन तो डायरेक्टली गलत हो जाएगा। एक सिंक्रोनस कंडेंसर क्या होता है, इसको हम लोग एज ए वेरिएबल कैपेसिटर करके भी ये करते हैं, ठीक है, ट्रीट करते हैं। एक ऑर्डिनरी कैपेसिटर बैंक, ये भी हमारा ऑप्शन गलत हो जाएगा। अभी हम लोग ऑप्शन 3 और 4 डिस्कस करते हैं। It is an over excited synchronous motor with a no shaft extension, ये भी हमारे पास जो ऑप्शन बताया गया ये भी करेक्ट है। और an over excited synchronous motor without a mechanical load, ये भी as equal to this third option, ये भी हमारा इक्वल ही है, ठीक है। तो हम लोग कह सकते हैं कि कॉन्ट्रडिक्टरी ऑप्शन है जो एमपीएससी बोर्ड ने हमें इसका करेक्ट आंसर मार्क किया वो हमारे पास ऑप्शन 3 है। लेकिन हम लोग ये कह सकते हैं कि अगर over excited synchronous motor without a mechanical load, ये भी ऑप्शन अगर आप देखते हो तो काफ़ी सारे एग्जामिनेशन में काफ़ी सारा ऑप्शन ये करके ये भी करेक्ट मार्क करके दिया है। And it is nothing but the same thing. आप बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, सिंक्रोनस कंडेंसर क्या है, एक ओवर एक्साइटेड सिंक्रोनस मोटर है, ये तो काफ़ी चीज़ें कॉमन हो गई। विदाउट नो शाफ्ट एक्सटेंशन, ये भी इसका मीनिंग एक ही हो जाता है, और without any mechanical load, mechanical load नहीं है मतलब, ठीक है, एक सिंक्रोनस मोटर के जो शाफ्ट में मैकेनिकल लोड नहीं है मतलब ये चीज़ होती है कि there is no shaft extension which is as good as a no mechanical load, okay, without a mechanical load. तो ये कॉन्ट्रडिक्टरी ऑप्शन है गाइस, इसको अगर आप देख सकते हो तो आप इसको चैलेंज डेफिनेटली कर सकते हो, ठीक है। ऑप्शन 3 इसका करेक्ट आंसर जो है मेंशन करके रखा है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि ऑप्शन 4 भी गिवन है तो इसको आप डेफिनेटली नोट कीजिएगा। Next question is question number 63। The pull-out torque of a practical synchronous motor will occur when the torque angle is about, okay, pull-out torque जो है हमारा एक सिंक्रोनस मोटर का, ठीक है, ये कब रहेगा, जब हमारा, अ, पर्टिकुलरली इसका जो टॉर्क एंगल रहेगा अबाउट 75 डिग्री। ऑप्शन 4 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। और इसमें एक जो मेजर चीज आती है कि जो सिंक्रोनस मोटर जो है मैक्सिमम टॉर्क, ठीक है, टी मैक्स कब डेवलप करेगा, जब हमारा रोटर एक 90 डिग्री से एक फॉल बैक करता है तो, ठीक है, ये कंडीशन आपको ध्यान में रखना होगी, ठीक है। पुल आउट टॉर्क क्या होता है, it is a maximum torque which synchronous motor can develop without pulling out of step, okay, ये होता है हमारे पास पुल आउट टॉर्क, और ये हमारा 75 डिग्री इसका करेक्ट आंसर जाता है जो हमारे पास ऑप्शन 4 में गिवन। सो देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, the power factor of a synchronous motor. Power factor जो है हमारे पास सिंक्रोनस मोटर का वो क्या होता है, वो इंप्रूव होता है with increase in excitation and may even become leading at a high excitation. Simple सा क्वेश्चन है गाइस, इसको इन्वर्टेड we और वी कर्व से आप समझ सकते हो, अच्छी तरीके से नोट करके जाइएगा। अगर हम लोग इन्वर्टेड वी कर्व की बात करते हैं, ठीक है, तो एक मान लो एक हमारा नो लोड के, नो लोड पे कर्व अगर इतना जा रहा है, ठीक है, ये कुछ इस तरीके से हमें दिखाई दे रहा होगा, तो हमें जो फुल लोड पे और हाफ लोड पे कंडीशंस हमें अलग-अलग देखने को मिल सकती है, ठीक है। यहाँ पे लैगिंग पावर फैक्टर आता है, यहाँ पे लीडिंग पावर फैक्टर आता है। ये डिपेंड करता है सिंक्रोनस मोटर है या सिंक्रोनस जनरेटर है, उसके लिए भी यहाँ पे वैल्यूज और कुछ पैरामीटर्स चेंज होता है। तो सिंपल सा इसका क्वेश्चन था कि पावर फैक्टर जो है सिंक्रोनस मोटर का वो इंप्रूव होता है with increase in excitation and may even become leading at a high excitation. Higher excitation पे वो लीडिंग भी हो सकता है। ऑप्शन 1 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
Next question is a synchronous generator connected to infinite bus is over excited. एक हमारा सिंक्रोनस जनरेटर जो है हमारा इनफाइनाइट बस को कनेक्ट करके रखा है, वो ओवर एक्साइटेड है। तो उसमें क्या बोला गया, considering only reactive power from the point of the system the machine acts as. Simple सा क्वेश्चन है गाइस, ठीक है। एक सिंक्रोनस जनरेटर हमने इनफाइनाइट बस को कनेक्ट करके रखा है जो एक, वो एक ओवर एक्साइटेड है, तो हमारे उस कंडीशन में जो कंडीशन बनेगी कि वो एज अ कैपेसिटर करके वर्क करेगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, एक कॉन्सेप्ट पर दो क्वेश्चन पूछ लिए। Okay, next question is in a synchronous motor hunting can be reduced to minimum possible by. Synchronous motor में हंटिंग को एलिमिनेट करने के लिए जो है काफ़ी सारे हमारे पास ऑप्शंस है, जैसे कि हम लोग डैम्पर वाइंडिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं on the rotor pole faces. यहाँ पे स्टेटर अगर आपका ऑप्शन रहता तो यहाँ पे हम लोग इसको मार्कअप कर सकते थे, ठीक है। यहाँ पे ये गलत हो सकता था, लेकिन ये सही है अभी। नेक्स्ट हम लोग फ्लाईव्हील का भी इस्तेमाल कर सकते हैं सो that हम लोग एक कांस्टेंट मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम लोग जनरेट करके रख सके। Designing the motor of adequate synchronizing power, ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। Any of the method can be used for reducing the hunting as minimum as possible. Next question is synchronous machine में जो स्टेटर फ्रेम रहता है वो किसका बना रहता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया। सिंपल सा है, ठीक है। कास्ट आयरन या फिर वेल्डेड स्टील पोल्स का वो प्लेट्स का वो बना रहता है। अगर स्टेटर फ्रेम की बात करें तो ये हमारे पास ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कोर की बात करें, ठीक है, पर्टिकुलरली तो वो होता है हमारे पास सिलिकॉन स्टील का, ठीक है। कोर की बात करें तो सिलिकॉन स्टील होता है, ओके, ये ध्यान में रखिएगा इस यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है, तो आपको कोर और इसमें स्टेटर फ्रेम में आपको कंफ्यूजन नहीं करना है। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज काफी सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस, ठीक है। विद इन अ टेन सेकंड इसको पढ़ने के बाद आप आंसर मार्क कर सकते हो। Which of the following graphs represent the speed torque characteristics of a synchronous motor? Synchronous motor अगर आपने अच्छी तरीके से पढ़ के रखा होगा तो आपने पता होगा कि इसकी जो सिंक्रोनस, ये जो इसका रोटर स्पीड रहता है, ठीक है, ये हमारा सिंक्रोनस स्पीड रहता है। That means ये सिंक्रोनस मोटर कहा, कहा इसलिए जाता है कि वो सिंक्रोनस स्पीड पर होनी थी, जिसका फॉर्मूला होता है one twenty into F divide by P, ठीक है। मान लो अगर फ्रीक्वेंसी फिफ्टी है, नंबर ऑफ पोल्स, अ, फोर है, तो इसका फिफ्टीन हंड्रेड आरपीएम पे ही रन होगा। तो ऑब्वियस सी बात है without any changing any load, मतलब अगर लोड भी चेंज होता है रिस्पेक्टिव ऑफ लोड चेंज, ये कांस्टेंट स्पीड मशीन है। तो आप इसमें ग्राफ में देख सकते हो कि यहाँ पे अगर एक्स एक्सिस पे हमारे पास स्पीड है तो हमारे पास ऑप्शन थ्री और ऑप्शन फोर ये एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमारे पास एक्सपोनेंशियल इस तरीके से ग्राफ दिखाई दे रहे हैं। अभी यहाँ पे अगर हम लोग सेकंड ग्राफ देखते हैं तो यहाँ पे जो टॉर्क कांस्टेंट है, लेकिन अगर हम लोग ऑप्शन वन देखते हैं तो यहाँ पे हमारी स्पीड कांस्टेंट है, ठीक है, एट सर्टन टॉर्क, ओके। तो हमारा जो स्पीड कांस्टेंट है, ओके, यह है हमारा सिंक्रोनस मोटर का स्पीड टॉर्क कैरेक्टरिस्टिक्स। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफ़ी फंडामेंटल अगर आप आ, कुछ चीज़ें नोटिस करते हो तो क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना काफ़ी डिफिकल्ट नहीं था। सिर्फ आपको मन में ऐसा बैठा नहीं लेना है कि ये मेंस के एग्जामिनेशन है इसलिए डिफिकल्ट होगा करके, थोड़ा फंडामेंटल अप्रोच रखते हो तो डेफिनेटली काफ़ी सारे क्वेश्चन का आप इजीली अप्रोच कर सकते हो। पेपर टू तो काफ़ी आसान है गाइस। पेपर टू में मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस करके रखे थे हमारे कोर्सेज के अंदर और रेगुलर सेशंस के अंदर, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, और जितने भी एस्पिरेंट्स, अ, सीरियस है तो प्लीज़ कोऑर्डिनेट कीजिएगा, ठीक है। मैं आपको प्रॉपर एक स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि किस तरीके से एग्जामिनेशन को क्लियर करना है अगर आप आने वाले समय में इसको टारगेट कर रहे हो तो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपको सेशंस पसंद आ रहे हो तो प्लीज़ Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब कीजिएगा। We are very near to reach hundred K, ठीक है। जल्दी से जल्दी विद इन बिफोर दिसंबर हमें कंप्लीट करा दीजिएगा। I will definitely appreciate that, okay. इसी और इसी तरीके से मैं आपको शेयर सेशन जो है आपको मेंशन कराते रहूँगा, मनाते रहूँगा, ओके। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which of the following will change in a three phase synchronous motor as a consequences of excitation variation. अगर हम लोग एक्साइटेशन को वेरी करते हैं तो इसमें से सिंक्रोनस मोटर में क्या उसका कारण, क्या उसका कॉन्सिक्वेंस रहेगा कि क्या चेंज हो जाएगा, ठीक है। इस केस में हमारा pull out torque, torque angle, magnitude और पावर फैक्टर जो है हमारे पास स्टेटर करंट का वो चेंज हो जाएगा अगर हम लोग इसमें से एक्साइटेशन को वेरी करते हैं। क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा, क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है कि इसमें से क्या कॉन्सिक्वेंस होगा, कॉन्सिक्वेंस होगा मतलब क्या, त्याचे काय परिणाम होतील जर तुम्ही एक्साइटेशन चेंज केलं तर, ठीक है। अगर आपने एक्साइटेशन चेंज किया तो उसके क्या परिणाम होंगे हमारे सिंग-, थ्री फेज सिंक्रोनस मोटर के ऊपर, वो हमें ऑप्शन में से बताइएगा। उसमें pull out torque, torque angle, magnitude और पावर फैक्टर जो है स्टेटर, अ, करंट का वो भी चेंज हो जाएगा। Okay, option 4 will be the correct answer in this case. Next question is which of the following statement is correct. इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, मैं आपको सीधा सीधा करेक्ट स्टेटमेंट मेंशन करा देता हूँ। In a salient pole synchronous machine the air gap, देखिए सेलेंट पोल सिंक्रोनस मशीन में जो एयर गैप रहती है वो लीस्ट रहती है under the middle of the pole shoe and increases onward. Simple है, जो एयर गैप रहती है वो नॉन यूनिफॉर्म रहती है, that is ये पर्टिकुलरली हम लोग sing-, अ, सेलेंट पोल की बात करेंगे, ठीक है। सेलेंट पोल में जो है एयर गैप जो है नॉन यूनिफॉर्म रहती है, कहाँ पे, अलॉन्ग डी एक्सिस, ओके। और अगर हम मैक्सिमम की बात करें तो अलॉन्ग क्यू एक्सिस वो हमारे पास मैक्सिमम जो है, आ, उसका एयर गैप रहता है। तो ये दोनों भी कंडीशंस ध्यान में रख लीजिए कि कुछ, आ, कुछ कुछ एग्जामिनेशन में ये भी पूछा जाता है। तो ऑप्शन 2 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सो देखते हैं हमारा next question. A small system consists of a four identical 500 MVA generating unit feeding a total load of a 1020 megawatt. एक हमारे पास एक स्मॉल सिस्टम है जिसके अंदर चार आइडेंटिकल 500 MVA के जनरेटिंग यूनिट है जो फीड कर रहे हैं टोटल लोड है जिसका 1020 मेगावाट। इनर्शिया कांस्टेंट बोला गया हर एक यूनिट का हुआ है हमारे पास 5 ऑन अ 5 MVA base. अगर लोड वैरी होता है डेढ़ परसेंट से, अगर एक परसेंट चेंज होता है फ्रीक्वेंसी में, that means for a 1% change in a frequency load varies for a 1.5%। When there is a sudden drop in a load by two twenty megawatt, जैसे दो ट्वेंटी मेगावाट का हमारे पास लोड ड्रॉप होता है, ठीक है, तो उस केस में हमें इनर्शिया कांस्टेंट एच और डी जो है हमें 2000 MVA base पे कैलकुलेट करने हैं। अब देखिएगा इस, इस क्वेश्चन को आप स्किप भी कर सकते हैं लेकिन सॉल्व भी कर सकते हैं, डिपेंड करता है अगर आपको इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो। Not necessary आपको हर एक क्वेश्चन एग्जामिनेशन में डुएबल लगता हो, आपको कुछ समय बचा के आप उसको by the end of this, uh, paper भी आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि हमें बाकी भी क्वेश्चन को अगर इसको सॉल्व करने के लिए 10 मिनट लगा देते हो तो भी आपका व्यर्थ हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको कुछ पेपर नहीं आ रहा है, मान लो सबसे एंड में अगर पास 10 मिनट बचे तब जब आप इसको सॉल्व करके हो और करेक्ट आंसर आता है तो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन इनिशियली जो हमारा फ्लो रहता है इनिशियल पेपर सॉल्व करने का, उस टाइम पे उस क्वेश्चन को स्किप करके आप मार्क फॉर रिव्यू भी कर सकते हो, ठीक है, आप नोट डाउन करके भी रख सकते हो। अब देखिएगा जो चार यूनिट्स है हमारे पास में 2020, अ, 2000 एमवीए के बेस के लिए, ठीक है, तो उसका इनर्शिया कांस्टेंट एच जो है वो हम लोग कुछ इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे। H will be equals to, H will be equals to five multiplied by five multiplied by five hundred divided by two thousand, five hundred divided by two thousand multiplied by four which is equals to five. ये आ गया। अब ये हमारा एच के बाद वैल्यू आ गया, इनर्शिया कांस्टेंट एच का वैल्यू आ गया। कौन से कौन से ऑप्शन में गिवन है? सबसे पहले एक भी अगर वैल्यू आती है तो ऑप्शन चेक कर लेना। हमारे पास वन और थ्री में गिवन है, तो वी हैव नो ऑप्शन, हमें दोनों भी वैल्यूज निकालनी पड़ेगी। अगर हमारा जो डैम्पिंग फैक्टर है, अगर हम लोग निकालते हैं एक विच इज डी, ठीक है, फॉर अ रिमेनिंग लोड, तो हमारे पास में रिमेनिंग लोड कितना रहेगा, ठीक है, वन जीरो टू जीरो। यहाँ पे ड्रॉप कितना हो रहा है गाइस, ट्वेंटी मेगावाट का, ट्वेंटी मेगावाट का। तो उसके अंदर केस में कंडीशन क्या रहेगी, ठीक है, कौन से बेस, देखिए नया बेस कंसीडर करना है टू थाउजेंड एम ए का, तो वो कितना आ जाएगा, D is equal to one point five, ठीक है, multiplied by one thousand divide by two thousand, okay, ये आ जाएगा बस पॉइंट फाइव, ठीक है। तो पॉइंट फाइव, अ, से अगर हम लोग, अ, इसको ये करते हैं, ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये इसका वैल्यू कितना है, one point five multiplied by point five which is zero point seventy five, okay. Option जो है वन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, which is D will be the point seven five. ये हमारा पास ऑप्शन थ्री भी यहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना रहता है गाइस, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस को। Option one will be the correct answer in this case. Next question is for a load flow solution what are the quantity specified at a load bus, ठीक है, लोड फ्लो सॉल्यूशंस के लिए कौन सी क्वांटिटी स्पेसिफाई कर दी जाती है, ठीक है, लोड बस के लिए एट अ लोड बस। तो देखिए पी और क्यू, ये हमने सेम मॉक टेस्ट में भी क्वेश्चन, अ, आपको प्रोवाइड किया था गाइस, और हमने कोर्सेज के अंदर भी पढ़ा के रखा है। तो तीन टाइप के बसेस रहते हैं, एक तो रहता है हमारे पास जनरेशन बस या फिर हम लोग उसको पीवी बस कहते हैं, दूसरा रहता है लोड बस या फिर पीक्यू बस कहते हैं, स्लैक बस या फिर हम लोग उसको रेफरेंस बस भी कहते हैं। तो कुछ क्वांटिटी स्पेसिफाई की जाती है, चार क्वांटिटी रहती है बेसिकली और कुछ अननोन रहती है। जनरेशन या फिर पीवी बस में जो पी और वी वैल्यूज मेंशन की जाती है, अननोन क्वांटिटी रहती है हमारे पास क्यू और डेल, रिएक्टिव पावर और वैल्यू ऑफ डेल। लोड बस में हमारे पास पी और क्यू जो है, ठीक है, या फिर पी क्यू बस में मेंशन रहता है, यहाँ पे हमारे पास वेल और, अ, वी और डेल ये हमारे पास वैल्यू निकालनी रहती है। स्लैक या फिर रेफरेंस बस में वी और डेल हमारे पास वैल्यू स्पेसिफाई कर दी जाती है, अननोन क्वांटिटी रहती है हमारे पास पी और क्यू, ठीक है। ये टेबल ध्यान में रख लीजिएगा, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट काफी सारे एग्जामिनेशन में डेफिनेटली बनता है, कोई भी वैरीज हो सकती है, एक तो मैच द फेयर के फॉर्म में बनेगा या फिर कुछ इस तरीके से भी हमें देखने को मिल सकता है। Next question is for a round generator with a internal voltage EG equals to 2 per unit, XDG is equals to 1.1 per unit is connected to a synchronous motor with the internal voltage EM is equals to 1.3 per unit. XDM is equals to 1.1 per unit. The reactance of a line connecting, uh, the two is 0.4 per unit. If the generator is supplying 0.5 per unit power, the angle difference between EG and EM is what? ठीक है, आपको जो पता होना चाहिए कि जो पावर या पावर रहता है हमारे पास सिंक्रोनस जनरेटर का, वो हम लोग किस तरीके से एक्सप्रेस करते हैं। P is equals to, let me clear write it down once again, P is equals to E V upon X S sine of del. You have to note note down this formula. Okay, जहाँ पे ई क्या है हमारा, ये हमारा इंटरनल वोल्टेज है। ओके, अब देखिए यहाँ पे इंटरनल वोल्टेज पर, अ, कितना है, टू पर यूनिट में सारे पर यूनिट में वैल्यू क्यों है, रिएक्टेंस बताया गया हमारे पास में, ठीक है, रिएक्टेंस बताया गया गाइस, ठीक है, एक्स डी जी जनरेटर का रिएक्टेंस है हमारे पास में वन पॉइंट वन पर यूनिट, ठीक है। उसके बाद में हमारे पास में, अ, मोटर का रिएक्टेंस बताया एक्स डी एम, ओके, जो हमारे पास में वन पॉइंट वन पर यूनिट है वंस अगेन। और इसके बाद हमारे पास में लाइन रिएक्टेंस है, ठीक है, the reactance of the line connecting the two is point four P U, ठीक है, लाइन रिएक्टेंस है, ठीक है, वो है हमारे पास पॉइंट फोर। इन सब की अगर एडिशन करते तो जो इक्विवेलेंट रिएक्टेंस आएगा वो आएगा हमारे पास one point one plus one point one which is two point two और plus point four will be two point six, okay, two point six per unit इसका जो है हमारे पास में कंप्लीट इक्विवेलेंट या हमारे पास रिएक्टेंस आ जाएगा। ओके, एक्साइटेशन वोल्टेज कितना है हमारे पास में, ठीक है, वो है हमारे पास one point three per unit. Okay, और पावर कितना है हमारे पास में, point five per unit power. Okay, तो हम लोग वैल्यूज निकाल सकते हैं guys, point five will be equals to E G, जो इंटरनल वोल्टेज ई जो है वो है हमारे पास में टू, ओके, टू मल्टीप्लाइड बाय हमारे पास वैल्यू कितना है यहाँ पे, ठीक है, अ, इसका जो था ई एम जो था, ओके, वो एक्साइटेशन वोल्टेज हमारे पास वन पॉइंट थ्री डिवाइडेड बाय इसका वैल्यूज कितने हैं two point six multiplied by sine del. Okay, तो साइन डेल का वैल्यू हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पे इसको कंप्लीटली सॉल्व करें तो हमारे पास में साइन डेल का जो वैल्यू आता है वो आता है हमारे पास में पॉइंट फाइव। डेल की बात करते हैं तो sine inverse of point five will be thirty degree, option two इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, इस तरीके से आपको सॉल्व करने रहते हैं। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर गाइस। क्वेश्चन नंबर है हमारे पास सेवेंटी फोर। अब maximum demand on a power station is six hundred megawatt, the annual load factor is sixty percent और कैपेसिटी फैक्टर बताया गया है forty five percent. Find the reserve capacity of the plant. ये हमारा जो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन वाला जो हमारा कोर्स है गाइस, उसके अंदर हमने सेम क्वेश्चन कवर करा के रखा है। और अगर आपको वो कोर्स नहीं भी लेना होगा तो आप डायरेक्टली हमारे पास इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन वो सेशन देख लीजिएगा। मैंने आपको बताया था कि हंड्रेड परसेंट गारंटी एक ना एक क्वेश्चन हर एक एग्जामिनेशन में बनता है और इस एग्जामिनेशन में भी पूछा गया। मैंने आपको वहाँ पे थंबनेल में भी मेंशन करके रखा कि एक क्वेश्चन पूछा ही जाएगा करके, और ये सेम क्वेश्चन आप एमपीएससी के एग्जामिनेशन में देख सकते हो। सिंपल है क्वेश्चन गाइस, रिजर्व कैपेसिटी हमें पता करनी है कंप्लीट प्लांट की। ओके, अब देखिए रिजर्व कैपेसिटी की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे फोर, अ, सिक्स हंड्रेड मेगावाट है तो वो जनरली फाइव हंड्रेड मेगावाट तो रहेगी नहीं। ओके, आप इसे अंदाज़ा डेफिनेटली लगा सकते हो। तो अगर आप गेस वर्क भी मार्क कर रहे हो तीनों ऑप्शन में तो फाइव हंड्रेड मेगावाट मार्क करके मत आना, गलत हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि अगर हमारे पास मैक्सिमम डिमांड ही हमारे पास सिक्स हंड्रेड मेगावाट है तो क्या वो सिर्फ क्या वो एक्चुअल जो यूज़ है वो सिर्फ 100 मेगावाट नहीं, नहीं कुछ कंडीशन में हो सकता है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं रहता कि कुछ, कुछ ही स्पेस वो यूटिलाइज किए, कुछ ही हमारे पास कैपेसिटी यूज़ करे, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं रहता कि हमारे पास लाइक, हमारे, हमारे पास 100% कैपेसिटी और हम लोग 90% की रिजर्व में रख रहे हैं और हम सिर्फ 10% यूटिलाइज करें, not necessary like that. Generally इसका जो रेशियो रहता है वो 10 से, हम लोग कह सकते हैं कि 10 से 20% रहता है, एक थंब रूल है बेसिक सा, ठीक है। न्यूमेरिकल में वैल्यूज चेंज हो सकते हैं, उसकी भी आप ध्यान में रखिएगा। सारे वैल्यूज बताए गए गाइस। अभी हमें एवरेज डिमांड निकालना पड़ेगा, ठीक है, कि जिससे हम लोग, जो है हमारे पास प्लांट की कैपेसिटी निकाल पाएंगे। एवरेज डिमांड कितना है, average demand is equals to 0.6 multiplied by 600, okay. तो 0.6 इंटू 600 कितना हो जाएगा, 360 मेगावाट, राइट। 360 मेगावाट ये हमारा एवरेज डिमांड हो गया। अभी हमारे पास प्लांट कैपेसिटी हम लोग निकालेंगे, इसके भी फॉर्मूलाज मैंने ऑलरेडी मेंशन करके रखा है। जो क्या होता है हमारे पास में average demand, average demand upon plant capacity factor, average demand upon plant capacity factor, ठीक है। तो प्लांट की कैपेसिटी कितने है हमारे पास, ठीक है, वो हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। एवरेज डिमांड आया हमारे पास में 360 divide by plant capacity factor कितना है हमारे पास 0.45, ओके, जिससे हमारे पास में प्लांट की कैपेसिटी 800 आ गई, बस आ गया इसका हमारा आंसर। प्लांट की कैपेसिटी अगर हमारे पास 800 है तो रिजर्व कैपेसिटी किस तरीके से हम लोग निकालते हैं, प्लांट कैपेसिटी मतलब माइनस जो हमारे पास एक्चुअल है मैक्सिमम डिमांड, ठीक है, मैक्सिमम डिमांड, तो प्लांट कैपेसिटी 800, मैक्सिमम डिमांड है हमारे पास में 600, 200 मेगावाट, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Option 3 will be the correct answer in this case. इससे भी ये देखिए, ये एक और ये एक मेथड हो गया। इसके बाद हम लोग, हमारे पास एक और मेथड है जो भी हम लोग उससे भी सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको वो चाहिए होगा तो प्लीज़ मुझसे कम्युनिकेट कीजिएगा, वो भी आपको बता दूंगा TELEGRAM Channel पे। काफ़ी सिंपल सा वो भी एक हमारा मेथड है। Okay, next question is for a power system we can improve the steady state stability limit by, ठीक है, स्टेडी स्टेट स्टेबिलिटी के लिमिट को हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं by using a double circuit line instead of a single circuit line. Single circuit line के बदले हम लोग डबल सर्किट लाइन का इस्तेमाल करते हैं तो हम लोग स्टेडी स्टेट लिमिट को इंप्रूव कर, इंप्रूव कर सकते हैं। ओके, ऑप्शन 3 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सेशन आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ मेंशन करा देता हूँ गाइस, हमारा यूपीपीसीएल जी का कोर्स काफ़ी एक पॉपुलर सेशन है, एक पॉपुलर कोर्स है हमारा, ठीक है, जिसके अंदर आप ये सारे जो टॉपिक्स हैं आप देख सकते हो। अराउंड 28 टॉपिक्स है इसके अंदर, ठीक है। तो आपको जो भी इसमें से टॉपिक चाहिए होगा तो हर एक टॉपिक जो है 1 आवर का है, ठीक है, 1 आवर प्लस का है। आप इसके टाइमिंग पर मत जाइएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें जो कंटेंट मैंने मेंशन करके रखा है वो आपको काफ़ी बड़ा फायदा देगा आपके आने वाले एग्जामिनेशन में। आप देख सकते हो जैसे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इलेक्ट्रिकल मशीन है, टी एंड डी, ठीक है, switch gear and production, renewable sources है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स, फंडामेंटल्स भी हमने मेंशन करके रखा है, ठीक है, यूटिलाइजेशन हो गया, ये सारे टॉपिक्स जो है गाइस हमारे मेंस के लिए काम में आते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो बैटरीज से लेके सारी चीज़ें मेंशन करके रखा है, पर्टिकुलरली फॉर SSC JE भी आप इसको प्रीलिम्स के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये जो कंप्लीट कोर्स है एक साल के वैलिडिटी के साथ विथ ई बुक हमने प्रोवाइड करा के रखा है आपको सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर। आप देख सकते हो काफ़ी अफोर्डेबल हमने इसका जो प्राइस रखा है, सो that बाकी एस्पिरेंट, सभी एस्पिरेंट्स तैयारी कर सके, not necessarily आपको हज़ारों पाँच पाँच छः छः हज़ार, सात सात हज़ार हर एक कोर्सेज के लिए आपको स्पेंड करने रहेगा। एक कोर्स आपको मल्टीपल एग्जामिनेशन के लिए क्लियर अप करने रहेगा। आप इसके नाम पे मत जाइएगा कि यूपीपीसीएल जेई के लिए, आप इसमें से टॉपिक देखिएगा और टॉपिक का कॉन्टेंट आप देखिए जो आपको काम में आएगा। सारे सिलेबस ओरिएंटेड क्वेश्चन प्लस आपको थ्योरी मिलेगा इसके अंदर, ठीक है। सिर्फ क्वेश्चंस नहीं है, सिर्फ उसमें आपको थियोरी, हमारे जो इंपॉर्टेंट टेबल्स और चार्ट है जिससे आप लोग क्विक रिवाइज कर सकते हो ई बुक के माध्यम से भी, ठीक है। थियोरी और डेटाबेस क्वेश्चन भी है, सारे टॉपिक्स मेंशन करके रखा। और इसकी यूनिक वैलिडिटी के, इसका यूनिक चीज़ है कि एक साल के वैलिडिटी का आप सोच सकते हो thirty nine, three ninety nine rupees, मतलब सिर्फ around thirty three rupees per month आपका आ रहा है, ठीक है। एक प्रॉपर गाइडेंस मैं आपको मेंशन करा दूंगा। इसको आपका जो फोर नाइन्टी नाइन का जो प्राइस है आपको घटा के सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन में आ जाएगा अगर हम लोग एक कूपन कोड लगा दें तो जे ई ट्वेंटी, ठीक है। इसके लिए क्या करना होगा, आपको एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है, Electrical Engineering MCQs का, और उस पर आप बिफोर परचेजिंग this, uh, course आप जे ई ट्वेंटी कूपन कोड लगा लीजिएगा। अभी अवेलेबल है तो आप इसको मैक्सिमम बेनिफिट ले लीजिएगा। अगर आगे चल के चेंज होता है कूपन कोड तो आपको वहाँ पे बैनर में एप्लीकेशन में दिखाई देगा, बट एज ऑफ नो अभी हमारा अवेलेबल है क्योंकि हमारे पास दो चार टॉपिक्स और पेंडिंग है उसके अंदर, वो हम लोग जल्दी क्लियर अप करेंगे, ठीक है। उसी के कारण मैं मेंशन कर रहा हूँ। बट बाकी ये थ्री नाइन्टी नाइन काफ़ी वर्थ कोर्स है आपके आने वाले हर एक एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए। और अगर जैसे जैसे आपको पेपर टू, ठीक है, पेपर टू हम लोग डिस्कस करेंगे, उसके अंदर हम लोग बताएंगे कि कितने सारे क्वेश्चन एज it is पूछे गए हमारे इस कोर्स के अंदर। So do check out, check it out. कोई भी आपको इशू आता है तो प्लीज़ मुझसे कम्युनिकेट कीजिएगा, ठीक है। इसका कूपन कोड ये डेफिनेटली आप ध्यान में रखिए, जे ट्वेंटी फ्लैट आपको हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे ऑफ हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, देखिए ये क्वेश्चन में भी हम लोग पर्टिकुलर कंफ्यूजन हो सकता है स्टूडेंट्स को। The knowledge of a maximum sag is primarily essential in determined. देखिए सैग जो होता है, ठीक है, मैक्सिमम सैग कितने, जो मैक्सिमम जो हमारे पास डेविएशन होता है, ठीक है, ये हमारा मान लो ग्राउंड है, ठीक है, तो जो मैक्सिमम सैग होता है, ठीक है, ये हम लोग किसके लिए पता करते हैं, पर्टिकुलरली जो ग्राउंड क्लियरेंस है कंडक्टर का उसके लिए हम लोग पता करते हैं। तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास maximum span of the conductor, maximum stress on the conductor, ये ऑप्शन आपको एलिमिनेट करने होंगे, इसको समझना होगा क्योंकि जो स्पैन, ये देखिए ये जो हमारे पास में इसका फॉर्मूला भी बनता है जब हमारे पास इक्वल हाइट पे होते हैं और दो हमारे अनइक्वल हाइट पे होते हैं, तो उसके भी फॉर्मूला बनता है। और जनरली क्वेश्चन जो बनता है आपका वो इक्वल हाइट पे बनता है, तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या बनेगा, S is equal to W L square, W L square upon eight T. अब देखिए टी क्या होता है, ये होता है हमारे पास टेंशन, एल क्या होता है हमारे पास यहाँ पे स्पैन, और that means length of, या जिस या फिर हम लोग इसको स्पैन भी कह सकते हैं, and S and W is the weight of the conductor, ये होता है हमारे पास weight of this conductor. Option one will be the correct answer in this case. Next question is current limiting reactor should be off. देखिए जो करंट लिमिटिंग रिएक्टर्स रहते हैं, ठीक है, वो किससे बने रहते हैं, उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है कि वो लो रेजिस्टेंस रहते हैं एंड हाई इंडक्टिव रिएक्टेंस रहता है। उसका जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है it is high as compare to the its total resistance. Okay, option two इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है।
Next question is for a economical division of load between units within a plant the criteria is, ठीक है, economical division of a load between units within a plant, उसके लिए क्राइटेरिया क्या है कि सारे यूनिट्स ऑपरेट हो जाए at a same incremental fuel cost, ठीक है, सारे यूनिट जो है ऑपरेट हो at a same incremental fuel cost. ये हमारे पास condition of optimum operation of economic dispatch, जिसके अंदर कंडीशन आती है D F one upon D P one equals to D F two, D F two upon D P two equals to D F three upon D P three is equals to D F four and so on, ठीक है, D F four upon D P four and so on, okay, ये होता है लैम्बडा। ऑप्शन 1 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the injection of V R is required mainly to. देखिए इस क्वेश्चन में काफी सारे एस्पिरेंट्स के डाउट्स है, पर्टिकुलरली मैं मेंशन करा देता हूँ ये जो क्वेश्चन है, हालाँकि हम लोग, मैं खुद भी इसको एक्नॉलेज करता हूँ कि यहाँ पे जो ऑप्शंस रहते हैं पर्टिकुलर, ठीक है, ये काफ़ी कंफ्यूजिंग है और हम लोग कह सकते हैं बैक एंड फोर्थ अगर हम लोग उसका मीनिंग निकाले तो वो सेम ही आता है एज गुड एज, बट यहाँ पे जो उन्होंने ऑप्शन दे के रखा है इसका करेक्ट आंसर, जो बोर्ड ने उसका करेक्ट आंसर मेंशन करके रखा है वो ऑप्शन 2 ही गलत, ऑप्शन 2 ही करेक्ट है, क्योंकि इंजेक्शन जो होता है वीआर, वीआर का, ठीक है, जो हम लोग रिएक्टिव पावर्स को इंजेक्ट करते हैं लाइन के अंदर, ठीक है, उसका मेजर काम क्या होता है कि हमारा एक प्रोफ-, वोल्टेज प्रोफाइल बना रहे, ठीक है, compensate for line losses, increase the efficiency of transmission, these are the outcomes, okay. Generally जो रिएक्टिव पावर वीआर, uh, कॉम्पेंसेशन, मतलब जो देखिए सीरीज कॉम्पेंसेशन जो फैक्ट्स जो आता है हमारे पास है फ्लेक्सिबल एसी ट्रांसमिशन, ठीक है, इसके अंदर काफ़ी सारे हमारे पास कॉम्पेंसेशन के मेथड्स हैं, ठीक है, रिएक्टिव पावर मेंटेन करने के लिए या फिर हम लोग वोल्टेज प्रोफाइल को मेंटेन करने के लिए, these are very all together different topic. But जो इंजेक्शन होता है वीआर का वो रिक्वायर्ड रहता है to get a good voltage profile. Option 2 ही यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट लगता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इससे कम्युनिकेट कीजिएगा before your raising the query for this question. Okay, next question is the steady state stability limit for a two machine system depends upon. Steady state stability limit दो मशीन्स के लिए किसके ऊपर डिपेंड करती है? उसके पर यूनिट रिएक्टेंस जो है पावर सिस्टम्स का उप-, उसके ऊपर डिपेंड करती है गाइस। ऑप्शन 1 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखने का। और पर यूनिट वोल्टेज के ऊपर भी वो डिपेंड करती है, ठीक है। अगर हमारे पास वो भी ऑप्शन रहता per unit reactance and per unit voltage, ठीक है, तो भी उसका आंसर करेक्ट हो सकता था वो। Okay, next question is according to the Coulomb's law of electrostatic, magnitude of force of attraction और repulsion between any two charge bodies. दो चार्ज बॉडी के बीच में जो मैग्नीट्यूड रहता है, magnitude of force of attraction और रिपल्शन, अट्रैक्शन और रिपल्शन दोनों के बीच में जो होता है, दो चार्ज बॉडीज के बीच में, वो क्या है? It is inversely proportional to the square of distance between them. काफी सिंपल सा क्वेश्चन है और जेई में भी ये क्वेश्चन पूछा था। ओके, F is directly proportional to 1 upon 4 pi epsilon into Q1 into Q2 upon d square. ये इसका फॉर्मूला रहता है, सिंपल है। Next question is the potential difference across a capacitor of a capacitance 20 microfarad is inserted uniformly from 0 to 240 volt in a 1 seconds. The charging current will be what? Okay, charging current कितना रहेगा हमारे पास? आसान है, IC will be equals to C dV by dt equals to 20 into 10 power minus 6 multiplied by 240 minus 0 to 240 है, ठीक है, 240 minus 0 upon 1। इसको अगर हम लोग सॉल्व करें तो हमारे पास वैल्यू आती है 4.8 मिली एम्पियर। सिंपल सा क्वेश्चन था, option 2 will be the correct answer in this case. Next question is the inductance of a coil is 2 henry. The coil is carrying a current of 2 amperes. How much work in a joule to be done to increase the current value of 3 ampere? काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। एक इंडक्टेंस जो है कॉइल का वो हमारे पास 2 हेनरी का है, ठीक है, करंट फ्लो हो रहा है हमारे पास में 2 एम्पियर का, और जो हमारा अगर हमें इसका जो करंट है वो हमें 3 एम्पियर, नेक्स्ट जो स्टेप है हमारे पास 3 एम्पियर का करंट अगर इसके अंदर फ्लो कराना होगा तो कितना वर्क डन हमें कराना पड़ेगा। सिंपल है गाइस, ठीक है। जो एनर्जी स्टोर्ड रहती है इंडक्टर के अंदर उसका फॉर्मूला क्या रहता है वो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले, ठीक है, काफ़ी आसान है, वो है हमारे पास में हाफ एल आई स्क्वायर। ओके, तो फर्स्ट कंडीशन के अंदर हमारे पास जो करंट और इसका हमारा इंडक्टेंस है वो हमारा कितना है, ठीक है, हाफ इंटू एल, एल कितना हमारे पास में 2, इसका वैल्यू देख लीजिएगा 200 मल्टीप्लाइड बाय आई स्क्वायर, ठीक है, करंट कितना है 2 स्क्वायर। ओके, इसके कंडीशन में हमारे पास में कंडीशन आएगा 4 के, 2 से 2 कैंसिल आ जाएगा, ठीक है, 2 जूल। नेक्स्ट कंडीशन में हमारे पास क्या आएगी कि हमारे पास में 3 एम्पियर करंट फ्लो कराना है, वो हमारे पास आ जाएगा। Let me change this colour, ये काफ़ी लाइट हो रहा है, I hope it can be readable, ठीक है, हाफ इंटू एल, एल का कॉन्स्टेंट है हमारे पास में, यहाँ पे 3 स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, 2 से 2 cancel, 3 square will be equals to 9 joule. Okay, तो जो डिफरेंस आ रहा है 4 जूल, ठीक है, अभी करंट रेज करने के लिए वो कितना का जा रहा है, वो आ रहा है हमारे पास से 5, ठीक है, ऑप्शन, आ, इसका 4 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, 5 joules will be the correct answer in this case. देखिए मैं चाहता तो ये सारे ऑप्शन जो है वो ए बी सी डी के फॉर्म में जो है जनरली हम लोग जिस तरीके से मेंशन कर दें वो हम लोग कर सकते थे, लेकिन आपका क्योंकि पेपर इसी फैशन में था, इसी पैटर्न में था, इसलिए हमने वो एज इज रखे। जनरली यहाँ पे कंफ्यूजन भी होता है, तो आप उसको अच्छी तरीके से वॉच भी कीजिएगा। Okay, next question is, question important है, देखिएगा। A straight conductor of a length L moving with a velocity v in presence of a magnetic field of a flux density B, directed at an angle of del with a direction of a V, experiences a force. Which of the following statement is and are true for the magnitude of force? ठीक है, अब देखिए बोला गया कि which of the, इसमें जो स्टेटमेंट है इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है और गलत है। सबसे पहले बोला गया एक straight conductor of a length L जो मूव हो रहा है velocity of v in presence of a magnetic field of a flux density B, okay, directed at an angle of del, ठीक है, with the direction of v experiences a force. तो उसके अंदर जो फैक्टर्स है कौन से कौन से वो उसके ऊपर डिपेंड करेंगे। बेसिकली जो है देखिए It is independent of, uh, theta, यहाँ पे गलत हो जाएगा। It is proportional to the L square, ये भी हमारा गलत हो जाएगा। And it is proportional to the V, ये स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट स्टेटमेंट हमारे पास में it is independent of V, V भी हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा। Option 3 will be the correct answer in this case. ये फोर्स को हम लोग कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। It is Q vector V multiplied by flux density B. अभी देखिए यहाँ पे इंडिपेंडेंट बोला गया है, ठीक है, इंडिपेंडेंट है क्या नहीं, it is dependent. Proportional to B, ये प्रोपोर्शनल है, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। प्रोपोर्शनल टू एल स्क्वायर, यहाँ पे कोई सेंस ही नहीं है, और यहाँ पे हमारे पास इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा, ये भी हमारा गलत हो जाएगा। Okay, option 3 will be the correct answer in this case. Next question is if the transformer which are operated in a parallel are not connected with the regards to the correct polarity. मैंने आपको उसी दिन मेंशन किया था कोई भी सेशन में, पर्टिकुलरली जेई का ही सेशन था, कि उसकी कलर करेक्ट पोलैरिटी नहीं रहती इनफैक्ट, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या होगा आप देखिएगा, उस कंडीशन में डेड शॉर्ट सर्किट जो है वो कंडीशन हो जाएगी हमारे पास, ठीक है। ऑप्शन 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। In that case dead short circuit will takes place. Okay, अगर पैरेललिंग के पैरेललिंग करते वक्त उसकी पोलैरिटीज करेक्ट नहीं रहती है तो, ठीक है, तो उस केस में डेड शॉर्ट सर्किट हो सकता है। Option 2 will be the correct answer in this case. Next question is the current rating of a transformer in a kilovolt, uh, KVA and not in a kilowatt. ठीक है, देखिए KVA ये A आप इसके पास में चाहिए था। बोला क्या गया है कि जो करंट रेटिंग, रेटिंग रहती है हमारे पास ट्रांसफार्मर की, it is in a KVA but not in kilowatt. It is because of कि जो कॉपर लॉसेज और आयरन लॉसेज है वो डिपेंड करते हैं हमारे करंट और वोल्टेजेस के ऊपर। सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस, हमने काफी बार डिस्कस करा दिया। Option 2 will be the correct answer in this case, ठीक है। और इसके ऊपर पावर फैक्टर का भी बड़ा रोल प्ले करता है, ठीक है, क्योंकि पावर फैक्टर डिपेंड करता है हमारे लोड के ऊपर, इसलिए हमारे पास ट्रांसफार्मर की rating V A, K V A, M V S में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये क्वेश्चन हमने सेम डिस्कस किया था इस कोर्स के अंदर, फिर भी मैं आपको मेंशन कर देता हूँ। Total inductance of a group of two series connected and unshielded inductances where the flux produced by one opposes the flux produced by two, flux produced by the other is equals to. Okay, इस कंडीशन में हमारे पास दो कंडीशन रहती है, एक तो रहती है सीरीज एडिंग और दूसरी रहती है हमारे पास सीरीज अपोजिंग। इसमें क्या बोला गया, यहाँ पे जो फ्लक्स है वो अपोज कर रहे हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में हमारी ये कंडीशन वैल्यू हो जाती है, ठीक है। L T is equals to L one plus L two minus of twice M. ये एम क्या रहता है हमारे पास, it is mutual inductance between these two inductances. Okay, यहाँ पे जो उसकी पोलैरिटी मार्किंग किस तरीके से रहती है, इसकी डॉट मार्किंग किस तरीके से रहती है, ये हमने मेंशन करके रखा, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। ओके, ऑप्शन 4 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये सेम यूपीपीसीएल जेई के अंदर जो मैंने आपको फंडामेंटल वाला जो फंड एक कोर्स बताया था उसके अंदर अभी मैंने मेंशन करके रखा था, और जनरल है काफ़ी एग्जामिनेशन में बनता है क्वेश्चन, और इसके ऊपर जो है न्यूमेरिकल भी बनते हैं, तो आप इसकी अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है, अगर आप प्रिपेयर कर रहे होंगे तो, क्योंकि ये काफ़ी फंडामेंटल क्वेश्चन है और एग्जामिनेशन में डेफिनेटली पूछे ही जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, during a short circuit test on a transformer iron losses are negligible because of, ठीक है, शॉर्ट सर्किट अगर हम लोग परफॉर्म करते हैं ट्रांसफार्मर के ऊपर तो आयरन लॉसेस निग्लिजिबल है, ठीक है। शॉर्ट सर्किट टेस्ट परफॉर्म करते हैं तो आयरन लॉसेस निग्लिजिबल है क्योंकि हमारा जो वोल्टेज अप्लाई करते हैं प्राइमरी साइड पे वो हमारा लो है। ऑप्शन 3 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। फंडामेंटल है शॉर्ट सर्किट टेस्ट, ठीक है, और ओपन सर्किट टेस्ट आपको अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए और उसकी कॉन्सिक्वेंसेस, कौन सी साइड परफॉर्म करते हैं, कौन सी साइड ओपन करके रखते हैं और शॉर्ट सर्किट करके रखते हैं, ये आपको सारी चीज़ें पता होना जरूरी है। Next question is the exciting current was found to be 3 amperes when measured on a low voltage side of a 20 kVA 2000 by 200 volt transformer. Choose a transformer rating as a base rating and a exciting current in a per unit on a low voltage side will be what? हमें क्या पूछा गया, एक्साइटिंग करंट फाइंड आउट करना है per unit on a low voltage side. अभी देखिए गाइस, यहाँ पे हमारे पास में एस का वैल्यू मेंशन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। S is given as a 20 kVA, okay, V1 by V2 is given as a 2000 divided by 200. I naught जो है हमारे पास में लो वोल्टेज साइड पर, ठीक है, वो कितना है हमारे पास में, वो है हमारे पास 3 एम्पियर। ये कंडीशन होगी। ये सारे जो हमारे पास गिवन डेटा है। अब मेजरली जो हमारा फुल लोड करंट रहेगा ट्रांसफार्मर का, ठीक है, दोनों भी साइड में, जैसे अगर हम लोग लो वोल्टेज साइड के, अभी देखिए एलवी साइड की बात करें तो हम लोग एलवी साइड की वैल्यूज फाइंड आउट करते हैं। Let's change the colour, let's take this purple colour, okay. यहाँ पे I two low voltage side की बात कर रहा हूँ मैं, लो वोल्टेज साइड के लिए आई टू का जो वैल्यू रहेगा, ठीक है, ये रहेगा हमारे पास S upon V two which is equal to twenty K V A divided by two hundred, right. तो इसका जो वैल्यू आएगा वो आएगा हमारे पास में 100 एम्पियर। ये हमारे पास एक वैल्यू आ गई, ओके, 100 एम्पियर आ गया, ओके। अभी देखिए इसी के बावजूद हमारे पास जो वैल्यू निकालते हैं हम लोग, ठीक है, वो कितना रहेगा, I naught low voltage side in a per unit, ठीक है, आई नॉट जो हम लोग निकालेंगे लो वोल्टेज साइड जो पर यूनिट में वैल्यूज निकालेंगे वो क्या रहेगी हमारे पास में, जेड नॉट, ठीक है, that means I not जो हमारे पास में लो वोल्टेज साइड के वैल्यू आ गया, ठीक है, डिवाइड बाय आई टू कितना आएगा हमारे पास में, 3 डिवाइड बाय आई टू का वैल्यू कितना है, 100, which is equal to 0.03 per unit. ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये हमारे पास करेक्ट आंसर जो कि ऑप्शन 1 में गिवन है, ठीक है, 0.03 पर यूनिट। इसी तरीके से आपको लो हाई वोल्टेज साइड का भी रिस्पेक्टिवली वैल्यूज पता करते आना चाहिए, okay. Option, uh, 1 will be the correct answer in this case. Next question is the no load primary current I naught, uh, in an actual transformer. देखिए नो लोड करंट जो होता है हमारे पास आई नॉट एक्चुअल ट्रांसफार्मर में वो वेरी करता है वो लैग करता है we one, वो लैग करता है V one by an angle lying between zero to ninety degree. Zero से लेकर नाइन्टी डिग्री के बीच में ये हमारा एंगल लैग करता है, ठीक है, लाइन करता है, मतलब लैग करता है। बेसिकली बोला क्या है कि जो हमारे पास नो लोड प्राइमरी करंट है आई नोट, ठीक है, ये वेरी करता है, ये कुछ यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, तो इसका जो एंगल वेरी करेगा between zero to ninety degree, not fixed by ninety degree, okay, ये आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन थ्री यहाँ पे गलत हो जाएगा, option four is the correct answer in this case. ये हमारे पास फेजर डायग्राम है नो लोड करंट की ट्रांसफार्मर में। Next question is the number of states in a decade counter. Decade counter में नंबर ऑफ स्टेट्स की वैल्यू पूछी गई है तो वो रहती है हमारे पास टेन, ठीक है। Total number of states in a decade counter is ten, okay. Next question is which of the following sentences are true. इसमें से कौन से सेंटेंसेस करेक्ट है? देखिए मैं आपको स्ट्रेट बता देता हूँ। Operation amplifier is a direct couple low gain amplifier. यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि लो गेन नहीं, it is a high gain, इसीलिए स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट हमारे पास में operation amplifier is used to amplify AC as well as DC signal, right, ठीक है, ये स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। सेकंड है हमारे पास में output stage of operation amplifier is generally a push pull circuit, right, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है हमारा। And operation amplifier is not available for a single integrated package. आप मुझे बताइएगा ऑप एम्प का जो एक आईसी नंबर बताइएगा, आईसी नंबर कौन सा है जनरली मार्केट में मिलती है, ठीक है, वो एक सिंगल इंटीग्रेटेड पैकेज में भी मिलती थी, यहाँ पे नॉट बोला गया तो इसलिए स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है हमारे पास में, B and C are the true, okay. Next question is four stage ripple counter, the propagation delay of a flip flop is 50 nanoseconds. If the pulse width of the strobe is 30 nanoseconds, maximum frequency at which counter operates reliably is what? ठीक है, प्रोपोगेशन डिले बताया गया है फ्लिप फ्लॉप का 50 नैनोसेकंड्स का, पल्स विड्थ जो है वो हमारे पास में 30 नैनोसेकंड्स की है, ठीक है। तो अगर हमारे पास मैक्सिमम टाइम हम लोग फाइंड आउट करते हैं चारों भी फ्लिप फ्लॉप्स का, ओके, वो कितना हो जाएगा, four into fifty plus thirty, okay, वो कितना हो जाएगा टू थर्टी नैनो सेकंड। ये हमारे पास एक वैल्यू आ गया। तो जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी रहेगा जहाँ पे हमारे पास एक काउंटर वर्क करेगा वो रहेगा हमारे पास फ्रीक्वेंसी। अभी हमारे पास टाइम आ गया तो हम लोग इसको इन्वर्ट कर देंगे, ठीक है, one by two thirty into two thirty nano second हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास मेगा हर्ट्स में आ जाएगा। नैनो सेकंड्स कम टेन माइनस थ्री माइनस जो है नाइन रहेगा, माइनस नाइन को न्यूमरेटर में जाने के बाद हमारे पास मेगा में हमारा वैल्यूज आ सकता है, ओके, ठीक है। मेगा में दैट मीन्स ये कन्वर्ट हो जाएगा बेसिकली, ठीक है, not particularly to that, okay. इसका जो वैल्यू रहेगा ये फोर पॉइंट थ्री फाइव, ठीक है, मेगा हर्ट्स, ओके, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the SOP form of a logical expression is most suitable for designing logical circuit using only, ठीक है, जो एसओपी फॉर्म रहता है, एसओपी फॉर्म क्या है हमारे पास में, सम ऑफ प्रोडक्ट, और ठीक है, और दूसरा फॉर्म रहता है हमारे पास में पीओएस, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ सम। तो जो बुलियन एक्सप्रेशन हमारे प्योरली जो है मिन टर्म के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है, वो प्रोडक्ट टर्म जो हम लोग इसको कहते हैं, ठीक है, ये कैनोनिकल फॉर्म कैनोनिकल सम रहते हैं सम ऑफ प्रोडक्ट। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन टू, नैंड गेट्स, ठीक है। तो जो हमारे पास पीओएस फॉर्म रहता है वो हमारा नॉर गेट रहता है, ओके, और जो हमारे पास एसओपी फॉर्म रहता है, ठीक है, is suitable for circuit implementation using, ठीक है, जो हमारे पास एसओपी फॉर्म रहता है, सम ऑफ एसओपी फॉर्म रहता है, ये हमारा यूजिंग नैंड गेट्स रहता है। दोनों भी क्वेश्चंस इधर और में पूछ ही सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन एग्जामिनेशन में ध्यान में रखता है। अगर हम लोग एक एग्जांपल देख ले कि पीओएस फॉर्म का, ठीक है, ये कुछ इस तरीके से रह सकता है, A ORed with B ANDed with C plus D, ये हो गया हमारे पास पीओएस फॉर्म। और एसओपी फॉर्म क्या होता है, A B ORed with C D, ठीक है, इस तरीके से दोनों भी इसमें डिफरेंस है। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर हमने डिस्कस करके रखा है, ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट है गाइस ये। Next question is which of the following sentences are true, इसमें से कौन सा सेंटेंसेस करेक्ट है। और गेट के अंदर आउटपुट वोल्टेज हाई रहता है। अब ये काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, इसके अंदर क्या किया कि एक क्वेश्चन के अंदर चार क्वेश्चन उन्होंने मिक्सअप करा दिया, ठीक है, और इसमें से पूछा कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है या गलत है। और फंडामेंटल अगर हम लोग बात करें तो जो हमने पढ़ के रखा है वही है बेसिकली। देखिएगा और गेट में आउटपुट वोल्टेज हाई आता है अगर ये नहीं कोई भी अगर, अगर हमारा एक जो इनपुट है zero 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 one one zero one one, ठीक है, कोई भी अगर हमारा इनपुट वन या फिर दोनों भी हाई होते हैं तब हमारा, हमारा आउटपुट हाई मिलता है, ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास में, एंड गेट में, AND gate has a high output only when all input आ रहा है zero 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 one one zero one one. यहाँ पे कंडीशन हमारे पास आउटपुट में वन तभी आता है जब हमारे पास सारे जो हमारे पास इनपुट है वो हाई रहते हैं, ठीक है, बाकी कंडीशन, बाकी कंडीशन के लिए हमारे पास ये यहाँ पे वैलिड नहीं रहता, ये स्टेटमेंट भी हमारा करेक्ट आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास में in NOR gate all the input must be low to get a low output, यहाँ पे हमारा गलत हो जाएगा। नॉर गेट का आपको ट्रूथ टेबल पता होना चाहिए zero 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 one one zero one one. इस केस में जब हमारे दोनों भी लो होते हैं तभी हमारे पास में, जब भी हमारे पास दोनों भी लो होते हैं या फिर हमारे दोनों में से एक, दोनों में से एक भी कोई अगर हाई होता है तब भी हमारे पास आउटपुट जो है जीरो आता है, ठीक है। मान लो दोनों भी हाई है, ये ए और बी इनपुट हो गया, ठीक है, और हमारे पास आउटपुट जो है, ठीक है, ये आउटपुट जो है एक्स या फिर जो भी हम लोग कह सकते हैं वाई, तो उस कंडीशन में बोला क्या कि नहीं NOR gate all the input must be low, सारे इनपुट लो होने चाहिए to get a low output, ये हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर हमारे दोनों भी इनपुट्स लो है तो हमारे पास आउटपुट जो है वो हाई आता है, ठीक है, जस्ट इन्वर्ट है हमारे और गेट का, ठीक है। ये जो हमारा और गेट रहता है यहाँ पे हमने बबल लगा दिया तो ये हमारा नॉर गेट बन जाता है। ये इनपुट हो गया ए और बी और ये हमारा आउटपुट हो गया वाई। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, in a NAND gate all the input must be high to get a low output, correct है, zero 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 one one zero and one one. NAND gate में सारे इनपुट जो है वो हाई होने चाहिए, ठीक है, सारे इनपुट हाई होने चाहिए तभी, तभी जाके हमारे पास में आउटपुट जो है वो लो आता है, ठीक है। अभी देखिए इसको अगर आप नैंड गेट और एंड गेट में कंफ्यूजन होता है, ठीक है, नैंड और नॉर आपको पता है कि ये यूनिवर्सल गेट है करके, तो आप इसका एंड गेट का ट्रूथ टेबल बना दीजिएगा, ठीक है। जीरो जीरो के लिए हमारे पास जीरो आता है, जीरो जीरो एंड वन, तो हमारे पास जो नैंड के लिए आएगा वन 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 जीरो, ठीक है, सिंपल, ये नैंड का हमारे पास आउटपुट है। बोला क्या गया, in AND gate, in NAND gate all the input must be high, ठीक है, सारे इनपुट हाई होने चाहिए to get the low output, ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है, okay, all input must be high to get a low output, okay, zero, option four इसका करेक्ट आंसर जाएगा। That means A B and D are the true. Simple सा क्वेश्चन था गाइस, आई होप ये क्वेश्चन समझ ही गए होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, which of the following statements are true. इसमें से कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है, ठीक है। देखिए analogue circuits are design to use with a small signal, statement correct है। डिजिटल सर्किट हम लोग यूज करते हैं विद अ लार्ज सिग्नल, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। Analogue circuits made to work in a non linear fashion, ठीक है, ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। And digital circuits are considered as a linear one, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। काफी सिंपल सा स्टेटमेंट है, पढ़ते आपको समझ में आएगा। Next question is the resolution of a dash bit D to A converter is approximately 0.4%। कौन से, आ, डी टू ए कन्वर्टर का जो रिजोल्यूशन रहेगा हमारे पास 0.4% रहेगा। अभी देखिए गाइस, इस कंडीशन में जो हमारे पास कंडीशन आती है कि फॉर्मूला क्या रहता है, percentage R is equal to one upon two raised to power N minus one multiplied by hundred, right. ये परसेंटेज रिजोल्यूशन है of N bit digital to analogue converter, okay. अगर हम लोग इसमें वैल्यूज में सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, ठीक है, that means 0.4% is equal to one upon two raised to power N minus one multiplied by hundred. तो जो इसमें जो एन का वैल्यू आता है, टू रेज्ड टू पावर एन का जो वैल्यू आता है, ये आता है हमारे पास 251, which is nearly equal to 255। That means two raised to power eight रहेगा तभी हमारे पास में कंडीशन क्या बनेगी, ये 255। जनरल 256 होता है बट लेकिन जीरो को कंसिडर करते हैं इसलिए zero two fifty six, zero two fifty five रहता है। तो यार एन का जो वैल्यू रहेगा ये हमारा 8 रहेगा, ठीक है। तो 8 बिट डी ए कन्वर्टर के लिए, डी टू ए कन्वर्टर के लिए उसका रिजोल्यूशन 0.4% रहेगा। Option A will be the correct answer in this case. Next question is in a S R flip flop the S R input must not be, ठीक है। तो एस आर फ्लिप फ्लॉप में जो एस आर और आर के इनपुट है वो हमारे दोनों भी 1 नहीं होना चाहिए। उसके कंडीशन में हमारी, अ, क्या कंडीशन रहती है, वो रहती है हमारे पास नो चेंज, ओके। उस, उस कंडीशन में हमारे पास में इंटरमीडिएट कंडीशन रहती है, नॉट नो चेंज, ध्यान में रख लीजिएगा। ऑप्शन 1 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is find out the output voltage of a from a 5 bit ladder that has a digital input of 11010। Assume that 0 is equals to 0 volt and 1 is equals to plus 10 volt. 0 मतलब 0 वोल्ट ही है एग्जैक्ट और 1 मतलब प्लस 10 वोल्ट है, ठीक है। तो हमें पता करना है output voltage from a 5 bit ladder, okay. अब देखिए रिजोल्यूशन क्या होता है, ठीक है। Resolution is equals to V reference divided by two raised to power N, okay. N का वैल्यू बताया गया है यहाँ पे हमारे पास 5 बिट है, ठीक है। N is given as 5, okay. And, uh, जो डिजिटल इनपुट है वो हमारे पास 11010। अगर हम लोग इसका डेसिमल इक्विवेलेंट निकालते हैं तो ये होता है हमारे पास 26 का इस, ओके, ये ध्यान में रख लीजिएगा। तो रिजोल्यूशन रहेगा R will be equals to 10 divided by two raised to power 5 which is equals to 0.3125, right. तो हम लोग 26 को अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, 26 मल्टीप्लाइड बाय 0.3125, तो इसका जो वैल्यू आएगा we not, ये रहेगा हमारे पास 8.125 volt, okay, 8.125 volt. Option 1 will be the correct answer in this case. यहाँ पे डेसिमल वैल्यूज का भी काफी बड़ा रोल प्ले करता है गाइस। जो आउटपुट वोल्टेज है, रिजोल्यूशन मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग डेसिमल इक्विवेलेंट से, तो हमारा आउटपुट वोल्टेज आता है जो हमने निकाला, ठीक है। Resolution multiplied by decimal equivalent, ये इसका फॉर्मूला ही होता है गाइस।
ओके, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास ऑप्शन ए। अच्छी तरीके से ध्यान में रखना होगा, जो आउटपुट वोल्टेज है हमारे पास, ठीक है, output voltage is what, resolution, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय हमारा decimal equivalent, decimal equivalent. Okay, ये होता है हमारे पास आउटपुट वोल्टेज। ऑप्शन 1 इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। Next and the last question of this paper 1 is what the minimum number of samples to be taken for a sampling of a sinusoidal waveform of frequency 1 kilohertz to digital form is in a 1 milliseconds are. देखिए नाइक्विस्ट सैम्पलिंग थ्योरम आता है इसमें, बेसिकली थोड़ा सा क्रिटिकल है ये क्वेश्चन समझने के लिए भी, समझिएगा। जो कंटिन्यूस टाइम सिग्नल जो हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं सैंपल स्पेस में, हम उसको रिकवर करते हैं, जब रिकवर बैक करते हैं सैम्पलिंग फ्रीक्वेंसी में, तो उसमें कंडीशन आती है गाइस, ठीक है, F S is greater than twice of F M, F S is greater than twice of F M, ठीक है। तो ये कंडीशन में minimum number of, that means F S should be greater than और equal to the twice of highest frequency component of the message signal. तो हमारे पास मिनिमम नंबर ऑफ, आ, बोला गया है कि मिनिमम नंबर ऑफ सैंपल्स कितने कलेक्ट करने पड़ेंगे, यहाँ पे 2 रहेगा। Option 1 will be the correct answer in this case. ये थे गाइस कंप्लीट हमारे 100 क्वेश्चन जो हमारा पेपर 1 था, उसके अंदर हमने काफ़ी डिटेल में हमने क्वेश्चंस, आ, कवर अप करा दी। हालांकि रेगुलर सेशन के अंदर काफ़ी क्विकली सारी चीज़ें मैं पढ़ा के ओवर अप किया था, अब क्योंकि हमारा मेंस का पेपर है इसलिए हमने इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ा, ठीक है। पेपर 2 भी जल्दी से जल्दी अपलोड करा देता हूँ गाइस। जितना आपका अच्छे तरीके से रिस्पॉन्स रहेगा, जितने ज़्यादा आप शेयर करोगे उतना ही हमें मोटिवेशन मिलता है और पेपर 2 जल्दी से जल्दी आपको मैं अपलोड करा दूंगा और अवेलेबल करा दूंगा। So thank you for watching this session guys, have a nice day. हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो आप यहाँ पे क्लिक करके, COACHIFY को भी आप क्लिक करिए, डाउनलोड कीजिएगा, एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। TELEGRAM Channel से कनेक्टेड रहेगा सो दैट हम लोग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हैं। So thank you for watching this session guys, have a nice day, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।